ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। Story name is Malang and this story is begin from chapter 26 to 30 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. अब आगे, बनारस रेलवे स्टेशन। अमृत अपने सामने खड़ी लड़की को देखता है जो कि दुल्हन के जोड़े में थी। अमृत उस लड़की की कमर पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर करते हुए बोला है, क्या बदतमीजी आई है, तमीज नहीं है। बात करने की और धमकी किसे दे रही हो तुम हो कौन तुम जो यहाँ मेरे ही कंपार्टमेंट में आकर मुझे ही धमकी दे रही हो, अभी बुलाता हूँ टीटी को। वो लड़की मासूम सा चेहरा बनाकर बोली, अरे हमको माफ कर दो यार, हमने तुमसे बदतमीजी कर दी, लेकिन प्लीज हमका बचा लो, वो गुंडा हमसे जबरदस्ती शादी करना चाहता है और हम वापस जाना चाहते हैं अपनी बरेली। ओ बरेली की बर्फी, तुम यहाँ से निकलो, मुझे एक तुम्हारे झंझट में नहीं पड़ना है। अमृत ने उस लड़की के हाथ को पकड़कर कहा। तभी कोई दरवाजा खटखटाने लगता है, अमृत उस तरफ जाने लगता है, जिस पर वो लड़की उसके हाथ को पकड़कर कहती है, प्लीज ना हमें बचा लो, तुम जो कहोगे हम करेंगे, प्लीज इस मुसीबत से हमको छुटकारा दिलाई दो, हमको बहुत मिचमिची हो रही है यार। अमृत उस लड़की से अपने हाथ को छुड़ाते हुए बोला, डोंट टच मी और दूर रहो मुझसे, जानना पहचान मैं तेरा मेहमान, सीधा गले पड़ रही हो तुम तो, और अगर तुम्हें दिक्कत है तो जाकर पुलिस कंप्लेंट करो ना, इस तरह की से भागने का क्या फायदा। वो लड़की अमृत की बात पर गुस्से से बोली, साला हम प्यार से तुमसे मदद मांग रहे हैं और तुम हो कि भाव खा रहे हो, इतना बड़े अपने आप को गुड्डू स्वामी का छटा हुआ गुंडा समझ रहे हो का, और अभी लगाएंगे कान के नीचे दो कनपट ना सारा दिमाग आ जाएगा सामने, हमको नहीं जाना पुलिस कंप्लेंट करने, तो तुम हमको काहे कोर्स कर रहे हो, पर हम कौन सा तुम्हारी गोदी में बैठकर जाने वाले हैं भाई, बस छोटा सा जगह दे दो हमको, हम चले जाएंगे, लेकिन नहीं तुमको तो अपना धौस जमाना है। अमृत का चेहरा गुस्से से लाल हो चुका था, वो जाकर दरवाजा खोलता है, लेकिन अब तक ट्रेन में अपनी रफ्तार पकड़ ली थी और स्टेशन को पीछे छोड़ चुका था। वो लड़की जब ये देखती है तब चैन की सांस लेती है और अपने दोनों हाथ जोड़ते हुए कहती है, धन्यवाद गुड्डू महाराज, बचा लिए हमको। अमृत एक नजर उसे घूरने के बाद जाकर ट्रेन का चैन खींचने लगता है, जिस पर वो लड़की जल्दी से अमृत को कमर से पकड़कर पीछे खींच लेती है, जिससे अमृत उसके ऊपर गिर जाता है। वो लड़की अमृत को घूरते हुए बोली, अब साला हम बच गए तो भी तुमको दिक्कत है, तुम जहर खाकर पैदा हुए हो क्या जो दूसरों की खुशी पर भी अपना जहर छोड़ रहे हो। तभी ट्रेन रुक जाता है। वो लड़की चैन की तरफ देखती है जिसे अमृत खींच नहीं पाया था, इसलिए वो अमृत को खुद के ऊपर से धकेलकर खड़ी हो जाती है और इधर उधर देखने लगती है। तभी उस कंपार्टमेंट के दरवाजे पर फिर से कोई दस्तक होती है। अमृत बुरी तरीके से उस लड़की को घूरे जा रहा था और सीधा जाकर दरवाजा खोल देता है। उसके सामने लगभग फिफ्टीन लोग जो काफी हटे कट्टे नजर आ रहे थे खड़े हुए थे।
एक आदमी जो कि उनका लीडर लग रहा था, अंदर आकर उस लड़की को घूरते हुए बोला, वैशाली जी अपने इस आशिक के साथ भाग रही हो। अमृत उस आदमी की बात पर बोला, एक्सक्यूज मी, जरा तमीज से बात करो, मैं इस लड़की को नहीं जान। वो आदमी अमृत की बात को बीच में काट कर बोला, चुप साले, दो टके का लौंडे हमारे सामने बोल रहा है, चल तुझको तो हम बताते हैं। इतना कहकर वो आदमी अपने लोगों की तरफ इशारा करता है तो सभी लोग अमृत को और उस लड़की को उठा लेते हैं। अमृत चिल्लाते हुए बोला, तुम सब जो कर रहे हो ना बिल्कुल सही नहीं है, अगर इस बारे में मेरे भाई को पता चला ना तो तुम सब लोगों को छोड़ेगा नहीं। अरे काहे भाई भाई करके चिल्ला रहा है रे बुड़बक, जब तुम्हारे भाई को पता चलेगा ना तुम्हारा रिश्ता हम किसके साथ करवा रहे हैं तो वो भी समधी बनने के लिए तैयार हो जाएगा, उस आदमी ने आगे आगे चलते हुए कहा। अमृत का फोन बजने लगता है। अमृत जल्दी से अपने पॉकेट से फोन निकालकर देखता है जिसमें मृत्युंजय नाम चमक रहा था, लेकिन वो कॉल अटेंड कर पाता उससे पहले ही एक गुंडा उसका फोन उठाकर पटक देता है और अमृत के कंधे को थपथपाते हुए कहता है, अरे अब तुम यहाँ के होने वाले जमाई हो गई, जरा खुद को काबू में रखो वरना हम खातिरदारी बहुत अच्छा करते हैं, साला आदमी मरते दम तक नहीं भूलता और तुम्हारा तो अभी शुरू होने वाला है। अमृत गुस्से में वैशाली को घूरते हुए बोला, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, तुम्हें जान से मार दूंगा मैं। वैशाली अमृत पर चिल्लाते हुए बोली, साला हमको धमकी देते हो, जान से मार देंगे तुमको, एक तो बचाने के लिए कहा तो ऊपर से नखरे दिखा रहे थे और अब देखो कैसे हमसे किच किच कर रहा है। अमृत बुरी तरीके से वैशाली को घूरने लगता है। वो गुंडे उसे स्टेशन से उठाकर स्टेशन के बाहर ले आते हैं और गाड़ी में बैठा देते हैं। उनकी गाड़ी तेज रफ्तार में वहां से चल पड़ती है। दोपहर के थ्री ओ क्लॉक बजे श्री काशी विश्वनाथ मंदिर। वो सारी गाड़ियां आकर भगवान काशी विश्वनाथ के घाट के बाहर रुकती है। अमृत और वैशाली को जबरदस्ती गाड़ी से बाहर लाया जाता है। अमृत उन लोगों से छूटने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो लोग उसे नहीं छोड़ रहे थे। अब उसे गुस्सा आ रहा था कि उसने क्यों शोभित की बात मानकर फ्लाइट नहीं ली, बल्कि अपनी मनमौजी करते हुए वो ट्रेन में सफर कर रहा था। उन सभी लोगों के हाथ में गन और कटार थी, जिस कारण अमृत की सीटी पिटी भी लगभग गुल हो चुकी थी। अमृत वैशाली की तरफ देखते हुए धीरे से उसके कान में बोला, तुम कुछ एक्सप्लेन करना चाहोगी, यहाँ पर हो क्या रहा है और उन लोगों को रोको, क्या बकवास है ये सब। अगर हम सबको रोक सकते थे तो हमें यहाँ से भागने की जरूरत नहीं पड़ती, सभी तुम्हारे होशियारी के वजह से हुआ है। अगर तुम ज्यादा अपना दिमाग नहीं ठनकाते ना तो अभी हम सब यहाँ से बाहर हो चुके होते, वैशाली ने अमृत पर बरसते हुए कहा। अमृत वैशाली को घूरते हुए बोला, व्हाट यू मीन, तुम्हारी अंग्रेजी के चक्कर में हम तुमको जान से मार देंगे, हम बता रहे हैं हमको भी अंग्रेजी आती है, लेकिन साला हम तुम्हारी तरह शो ऑफ तो नहीं कर रहे हैं ना, इसलिए ज्यादा चपा चपा करना बंद करो वरना अभी एक कनपटी लगा देंगे हम, वैशाली ने अमृत की बात को बीच में काट गुस्से से कहा।
अमृत वैशाली की बात पर गुस्से से बोला, पहले तो तमीज सीख लो बात करने की। हाँ हाँ तुम तो किलो किलो भर तमीज लेकर पैदा हुए हो और हमको अकेले कहाँ सिखा रहे हो भाई, पूरे बनारस को सिखा दो, इन गुंडों को भी सिखा दो, शायद तुम्हारी बात अच्छे से समझ जाए, साला हमको तमीज सिखाता है वैशाली ने अमृत बिफरते हुए कहा। उन दोनों को इस तरह से झगड़ा होता हुआ देखकर एक गुंडा गन निकालकर अमृत के कनपटी पर रखते हुए वैशाली से बोला, देखिए वैशाली जी, हम तुमको बता रहे हैं, ज्यादा अगर मियाँ मिट्ठू बनकर किटूर किटूर करने की कोशिश मत करो, वरना अभी हम इसका खोपड़ी उड़ा देंगे। वैशाली उसकी बात पर बोली, कहाँ है रे मामा, बता हमको, हम यहाँ हैं, काफी अच्छा नाम रोशन कर रही हो आप हमारा। एक गरीब सिक्सटी साल के आदमी की आवाज आती है जिसने धोती पजामा पहना था और उसके गले में गमछा लटक रहा था। वैशाली उस तरफ देखती है तो वो आदमी देवराज सिसोदिया थे जो बनारस के जाने माने ठेकेदार थे और वैशाली पिछले वन साल से उनके साथ रह रही थी क्योंकि वैशाली की मां की मौत हो गई थी, जिनकी अस्थियां वैशाली वहां पर प्रवाहित करने आई थी और वही होकर रह गई थी। लेकिन अचानक उन्होंने वैशाली की शादी अपने दोस्त के बेटे से तय कर दी थी, जिससे वैशाली शादी नहीं करना चाहती थी और भाग रही थी। वैशाली देवराज की बात पर बोली, मामा हम कह रहे हैं ना, हमको उस लल्लन से शादी नहीं करना है, हमको जाने दो यहाँ से, हमको नहीं रहना यहाँ पर, लेकिन तुम हो कि साला धोती बांधकर हमारे पीछे पड़े हुए हो। घाट पर खड़े सभी लोग कानाफूसी करने लगते हैं। देवराज वैशाली की बात को अनदेखा करते हुए अमृत के सामने जाकर बोला, क्यों तुम हो वो लौंडे जिसके साथ ये भाग रही थी? साला तुम्हारे में इतना हिम्मत है कि तुम हमारे इलाके में आकर हमारे घर की बेटी को भगा कर ले जा रहे हो, बड़े जिगरे वाले लगते हो। अमृत देवराज की बात पर अपनी पक्ष को रखते हुए बोला, एक्सक्यूज, चुप, बिल्कुल चुप, हमारे इलाके में आकर हमारी होने वाली लुगाई को लेकर भाग रहा है, हम तो तुमको छोड़ेंगे नहीं, अभी साले तुमको भी मार देंगे, कहते हुए लल्लन अमृत की तरफ गन तान देता है। वैशाली गुंडे से खुद को छुड़ाकर अमृत के आगे खड़े हो लल्लन से बोली, ए लल्लन, हम तुमको पहले ही बोले थे ना कि हमको तुम्हारे जैसे फटी चड्डी से शादी करने का कोई शौक नहीं है, तो तुम कहे साला लुंगी पहनकर हमारे पीछे पड़ रहे हो बे। लल्लन देवराज की तरफ देखते हुए बोला, काका समझा दो अपनी भांजी को, इस तरह से सबके सामने हमारी बेइज्जती ना करे, वरना हम सोच रहे हो ना का कर देंगे हम। देवराज लल्लन की बातों को अनदेखा कर वैशाली से बोला, तुम का चाहती हो? वैशाली देवराज की बात पर बोली, हमको और इस लड़के को यहाँ से जाने दो और हम कुछ नहीं चाहते। देवराज अमृत की तरफ देखते हुए वैशाली से बोला, अच्छा हम तुमको जाने दे का लगता है ये लड़का तुम्हारा। वैशाली खींचकर बोली, होने वाला मर्द लगता है हमारा, भागकर शादी करने वाले थे, इससे काहे के हमको इस फटी चड्डी से शादी नहीं करना है, खुद की तो हालत मरे हुए कुत्ते की जैसी है और हमसे शादी करके हमें भी कुत्तिया बनाना चाहता है। लल्लन अमृत पर गन तान कर वैशाली से बोला, हमको तुम पर यकीन नहीं है, हमको पता है तुम झूठ बोल रही हो ताकि तुम्हें हमसे शादी ना करना पड़े। ई लड़का शहरिया है और तुम कभू शहर गई नहीं तो तुम्हारा इसके साथ चक्कर कैसे हो सकता है। अमृत लल्लन की बात पर जल्दी से बोला, एग्जैक्टली मैं भी यही कहने वाला था, मैं नहीं जानता। लल्लन अमृत के गाल पर थप्पड़ मारकर बोला, चुप, तुझसे बात हुई क्या यहाँ पर हमारी नहीं ना तो साला तू काहे पट पट बोल रहा है बे। अमृत का चेहरा एक तरफ झुक जाता है, वो मन में बोला, एक बार बस मेरा फोन मेरे हाथ में आने दो, फिर तुम सबकी अर्थियां ना उठवा दी तो मेरा नाम भी अमृत सारंग नहीं। देवराज वैशाली की तरफ देखते हुए बोला, तुमने अभी कहा कि तुमको ई लड़का पसंद है तो ठीक है, मंडप तैयार है, पंडित यहाँ पर बैठा हुआ है, शादी की रस्म शुरू करते हैं। लल्लन देवराज की बात पर चिल्लाते हुए बोला, हमको वैशाली से शादी करना है, आप इस तरह से किसी और के साथ उसकी। देवराज अपने लोगों की तरफ देखता है तो सभी लोग लल्लन को पकड़कर साइड में कर देते हैं। वैशाली देवराज की बात पर बिल्कुल पत्थर की तरह जम चुकी थी और वही अमृत का तो ऐसा हाल था जैसे काटो तो खून नहीं, वो अपने सामने खड़े गुंडों को देख रहा था। अमृत होश में आ जल्दी से बोला, आप गलत मेरी बात। लेकिन उसकी बात सुनने वाला वहाँ कोई नहीं था। दो लोग उसे जबरदस्ती लेकर आते हैं और मंडप पर बैठा देते हैं। वैशाली तो पहले से शादी के जोड़े में थी, इसलिए उसे भी जबरदस्ती वहाँ पर बैठा दिया जाता है और एक गुंडा वैशाली से कहता है, वैशाली दीदी समझा रहे हैं तुमको, चुपचाप शादी करो और अपने मर्द के साथ हमारे काका जी ने जो वादा अपनी बहन के साथ किया था वो पूरा हो जाएगा और तुम अपने ससुराल चली जाओगी और कुछ सालों बाद हमको मामा कहने वाला एक लल्ला। वैशाली उसको बीच में काटकर चिल्लाकर बोली, साला अभी फैमिली प्लानिंग कर ले तू, अभी हम अपने ससुराल वालों के नहीं मिले। और अमृत अपनी मुट्ठी मजबूती से कसे नफरत से वैशाली को देखते हुए बोला, यू वेट एंड वॉच, तुम्हारा क्या हाल करता हूँ मैं, तुम्हारे कारण मैं ये घटिया से जगह पर और इन घटिया गुंडों के बीच में फंस चुका हूँ। वैशाली अमृत को घूरते हुए बोली, तुम अपना मुंह बंद करके रखो वरना अभी साला जमाल गोटा खिलाकर तुमको शेपाटिक में बंद कर देंगे। अमृत गुस्से से वैशाली को घूरते हुए बैठा रहता है। धीरे धीरे शादी की रस्म पूरी होने लगती है और लल्लन बीच बीच में चिल्लाता तो गुंडे उसको थप्पड़ मारकर चुप करवा देते। जब मांग भरने की बारी आती है तो अमृत बिल्कुल भी सिंदूर की तरफ देखता भी नहीं है, जिससे एक गुंडा हवा में फायर करता है तो अमृत जल्दी से सिंदूर उठाकर वैशाली के मांग को भर देता है और उसे मंगलसूत्र भी पहना देता है। पंडित जी देवराज की तरफ देखते हुए बोले, काका शादी की रस्म पूरी हुई, अब हमको हमारा दक्षिणा दो, दूसरी शादी भी देखने जाना है। देवराज अपने आदमी की तरफ देखता है तो वो आदमी उसे नोटों का एक गड्डी थमा देता है। पंडित खुश होकर अमृत और वैशाली को आशीर्वाद देते हुए वहां से चला जाता है। देवराज अपने खास आदमी लाखन की तरफ देखते हुए बोला, ए लौंडो, जहां कहीं का भी है लेकर जाओ और हाँ नजर रखना, वैशाली पर कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए। लाखन अपना सिर हिलाता है और अपने लोगों के साथ अमृत और वैशाली को लेकर फिर से रेलवे स्टेशन के लिए निकल जाता है। अमृत को ऐसा लग रहा था जैसे उसकी हंसती खेलती जिंदगी पल भर में तबाह हो गई हो, इस वैशाली नाम की ग्रहण उसकी जिंदगी में लग चुकी हो। शाम का वक्त, मृत्युंजय महक और शोभित असम पहुंच चुके थे। उसकी जेट सीधा एक बहुत बड़े गार्डन में आकर लैंड करती है। मृत्युंजय महक को लेकर बाहर आता है और शोभित भी बाहर आता है। महक चारों तरफ अपनी नजरें घूमती है। वो जगह बहुत खूबसूरत थी। महक चारों तरफ घूमकर देखती है तो वो गार्डन करीब ट्वेल्व डिसमिल में फैला हुआ था और चारों तरफ नजर घुमाते हुए उसकी नजर सामने बड़े एक बड़े हिस्से आलीशान हवेली पर जाती है, जिसकी कारीगरी इतनी मनमोहक थी कि कोई भी उसकी तरफ खींचा चला जाने वाला था और वही महक के साथ हो रहा था। उसके कदम खुद ब खुद उस हवेली की तरफ बढ़ जाते हैं। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़कर उसे रोक देता है, जिस पर महक मृत्युंजय की तरफ देखने रखती है। मृत्युंजय महक के हाथ को मजबूती से पकड़कर बोला, हम टू दिन बाद यहाँ से वापस मुंबई के लिए निकलेंगे, लेकिन इस बीच तुम्हें मेरे दादा और दादी के दिल में अपनी जगह बनानी होगी, वरना तुम सारंग परिवार की बहू नहीं बन पाओगी। महक मृत्युंजय की बात पर कंफ्यूज होकर बोली, मैं ये कैसे करूंगी? शोभित महक की तरफ देखते हुए बोला, ऐसे तो बहुत टैलेंटेड बनती रहती हो, यहाँ पर अपना टैलेंट दिखाना, क्योंकि ये जगह जितनी खूबसूरत है यहाँ के लोग उतने ही बदसूरत हैं। मृत्युंजय महक की तरफ देखते हुए बोला, यहाँ पर जो कोई भी है उनसे तुम्हें बात करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें सिर्फ दादा और दादी पर ध्यान देना है। महक मृत्युंजय की लैंग्वेज में एक नफरत और धमकी दोनों को महसूस कर सकती थी, इसीलिए वो अपनी गर्दन जल्दी से हिला देती है। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़ उसे लगभग सूटकेस की तरफ खींचते हुए अंदर की तरफ ले जाता है और शोभित भी उन दोनों के पीछे पीछे चला आता है। मृत्युंजय जब एंट्रेंस से होते हुए आंगन में आता है तो एक सेवेंटी साल के आदमी की आवाज आती है, मृत्युंजय सारंग तुमसे कहा था ना यहाँ मत आना। मृत्युंजय अपनी नजरें उठाकर सामने की तरफ देखता जहां पर रविंद्रनाथ सारंग अपने रौब के साथ खड़ा हुआ था। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़ आगे बढ़ रविंद्रनाथ का आशीर्वाद लेते हुए बोला, प्रणाम, आपको नाराज होने की जरूरत नहीं है दादू, मैं टू दिनों में यहाँ से चला जाऊंगा। रविंद्रनाथ महक के सिर पर हाथ फेरते हुए बोले, सदा सुहागन रहो। महक रविंद्रनाथ की बात पर मृत्युंजय की तरफ इशारा करते हुए बोली, इन्होंने कहा कि आप बहुत ज्यादा खड़ूस हो, लेकिन आप तो बहुत प्यारे हो मतलब आपका पोता आपकी बुराई कर रहा था। मृत्युंजय अपनी नीली आंखों से महक को बहुत बुरी तरीके से घूरने लगता है और वही शोभित को हंसी आ रही थी। उसने सोचा नहीं था कि उसकी शांत रहने वाली भाभी इतनी अचानक रुख बदल सकती है और उसके भाई को अच्छा खासा फंसा सकती है। तभी एक औरत की सख्त आवाज आती है, जरा सोच समझ कर बात करो बहुरानी की तुम किसके बारे में बात कर रही हो? पोता है वो इस घर का। महक मुस्कुराते हुए सब लोगों से मिलती है और वहां पर खड़े चार पांच लोगों की तरफ देखने लगती है, जिस पर रविंद्रनाथ मृत्युंजय की तरफ देखते हुए कहते हैं, तुम्हें बहू रानी को कमरे में लेकर जाना चाहिए। मृत्युंजय रविंद्रनाथ के इशारे को समझकर अपना सिर हिलाता है और महक को लेकर ऊपर की तरफ चला जाता है। रविंद्रनाथ वहां पर खड़े उन लोगों की तरफ देखते हुए बोला, मुझे नहीं लगता कि तुम लोगों को बहुरानी से मिलना चाहिए। वहां खड़ी 42 साल की औरत जिसका नाम दामिनी का रविंद्रनाथ की बात पर बोली, क्यों पापा आपको शर्म आ रही है हमें अपनी बहुरानी से मिलवाते हुए? सावित्री दामिनी से थोड़ी नाराजगी से बोली, दामिनी तमीज से बात करो, पिता है वो तुम्हारे। मैंने तो अभी कुछ नहीं कहा माँ, उन्होंने आपने बहू को सबसे मिलवाया लेकिन हम लोगों से नहीं, ऐसा क्यों? दामिनी ने सवाल किया। रविंद्रनाथ दामिनी की बात पर बोले, बिना किसी गलती के अपने ससुराल को छोड़कर मायके में आकर पिछले फाइव सालों से बैठी हुई हो तुम, इसलिए मुझे नहीं लगता कि तुम्हें उनसे मिलना चाहिए। दामिनी अपने पिता पर कटाक्ष करते हुए बोली, शायद आप नई बहू के सामने अपने होनहार पोते की असलियत नहीं आने देना चाहते, इसलिए आपने उन्हें यहाँ से रवाना कर दिया, ठीक कहा ना? शिवराज दामिनी की तरफ देखते हुए बोला, दीदी आपको इस तरीके से पापा से बात नहीं करनी चाहिए। दामिनी शिवराज की बात पर बोली, क्यों नहीं शिव, आखिर मेरा भी इस हवेली पर और सारंग परिवार की जायदाद पर बराबर का हक है जितना तुम तीनों भाई का है। शोभित वैदिक की तरफ देखते हुए बोला, छोटे चलो मेरे कमरे में चलते हैं, बड़ों के बेवजह बकवास में दखलंदाजी नहीं करते। दामिनी शोभित के कटाक्ष पर बोली, क्यों शोभित, असलियत सामने आने पर तुम यहाँ से भाग रहे हो? शोभित दामिनी के सामने खड़े होकर बोला, मिसेज भाटिया जो कुछ भी बकवास आपको करना है आप बेझिझक कर सकती है, लेकिन भाई के खिलाफ बकवास में बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूंगा। सावित्री शोभित का कंधे पर हाथ रखते हुए बोली, लंबे सफर से आए हो शोभित, जाकर आराम करो। शोभित दामिनी को गुस्से भरी नजरों से घूरने के बाद अपने कमरे की तरफ चला जाता है। रविंद्रनाथ दामिनी की तरफ देखते हुए बोले, बेहतर होगा कि तुम नहीं बहू के सामने अपनी एक बेहुदा जुबान ना खोलो। दामिनी रविंद्रनाथ की बात पर बोली, अब अगर आपकी बहू रानी आ ही गई है तो वसीयतनामा पढ़ लेते हैं ना, ताकि छुटकारा मिल सके इन सभी जिम्मेदारियों से। रविंद्रनाथ दामिनी को घूरते हुए बोले, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है बल्कि मेरे बाप की खून पसीने की जायदाद है जो मैं तुम्हें तो बिल्कुल नहीं दूँगा। दामिनी रविंद्रनाथ की बात पर अकड़ कर बोली तो ठीक है, अब सीधा बहुत रानी से बात होगी कि वो किसे जायदाद देना चाहती है। सावित्री दामिनी को घूरते हुए बोली, मुझे घिन आती है उस दिन के लिए जब मैंने तुम्हें पैदा किया था। दामिनी के बगल में खड़ा 65 साल का आदमी सावित्री से बोला, दीदी, आप इतना गुस्सा क्यों हो रही हो आपको? कमरे में जाना चाहिए, मैं भांजी को संभाल लेता हूँ। रविंद्रनाथ उस आदमी को देखते हुए बोले, शिशुपाल, तुम कब जाने वाले हो? सावित्री रविंद्रनाथ की तरफ़ देखते हुए बोली, क्यों मेरा भाई अगर यहाँ पर है तो क्या आपका राशन पानी खत्म हो जा रहा है? रविंद्रनाथ जल्दी से बोले, नहीं नहीं, मैं तो बस ये कहना चाह रहा था कि उनके पिता की तबीयत जरा खराब है तो उन्हें जाना चाहिए। शिशुपाल रविंद्रनाथ की बात पर बोला, उसकी फिक्र आप मत कीजिए जीजा जी, इस बार रक्षाबंधन को मनाने के बाद मैं चला जाऊँगा। वैदिक शिशुपाल की बात पर धीरे से बोला, पिछले एक साल से वही तो कह रहा है, इस त्योहार पर चला जाऊँगा, उस त्योहार पर चला जाऊँगा, लेकिन अभी तक हमारे घर से एक कदम भी बाहर नहीं निकाला। वहाँ पर खड़ी एक 22 साल की लड़की शिशुपाल की बात पर बोली, मौसा जी, आपको नहीं लगता कि अब आपको सच में चले जाना चाहिए? शिशुपाल उस लड़की को घूरते हुए बोले, शीतल, बेहतर होगा कि तुम मुझे यहाँ से भगाने की फिराक में मत रहो, क्योंकि मैं तो नहीं जा रहा। शीतल सावित्री की छोटी बहन कंचन की पोती थी जो कि अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए आसाम आई हुई थी और पिछले वन साल से वहीं पर रह रही थी। शीतल शिशुपाल की बात पर मुँह बनाते हुए अपने कमरे की तरफ़ चली जाती है। बाकी सब लोग भी अपने अपने कमरे की तरफ़ चले जाते हैं। इधर महक पूरे कमरे को देख रही थी। मृत्युंजय अपने कपड़े बदल आते हुए बोला, जाकर कपड़े बदल लो। महक मृत्युंजय की आवाज पर पलटकर उसकी तरफ देखते हुए बोली, आपने बताया नहीं कि वो सारे लोग। मैंने तुमसे कहा था ना, दादा दादी के अलावा किसी और से मतलब रखने के बारे में मत सोचना, तो तुम अपना दिमाग क्यों चला रही हो? मृत्युंजय ने महक की बात को बीच में काट कर कहा। महक मृत्युंजय की बात पर मुंह बनाते हुए बोली, अगर मैं उनसे दोस्ती नहीं करूंगी तो टू दिन यहाँ पर मेरे साथ रोमांस कर सकती हो, रोमांटिक बातें कर सकती हो, मेरे पास पूरा टाइम है। मृत्युंजय ने फिर से महक की बात को बीच में काट कर कहा। महक मृत्युंजय को घूरते हुए बोली, रोमांस और चुम्मा चाटी के अलावा आपको और कुछ आता है? जो इंसान जिंदगी भर सिंगल रहता है और उसे शादी के बाद कोई लड़की मिलती है, वो इसके अलावा और कुछ दूसरा सोच ही नहीं पाता। मृत्युंजय ने बेशर्मी से जवाब दिया। महक के गाल मृत्युंजय की बात पर लाल हो जाते हैं और वो अपने कपड़े लेकर बाथरूम की तरफ जाने लगती है, जिस पर मृत्युंजय उसके हाथ को पकड़कर अपने पास खींच लेता है और उसके कान में धीरे से कहता है, कल कुल देवता के मंदिर चलेंगे, इसलिए खूबसूरती से तैयार हो जाना और आज रात में बाद में बताऊंगा। इतना कहते हुए मृत्युंजय उसके एयरलोब पर किस करता है और उसे छोड़ देता है। महक जल्दी से बाथरूम में भाग जाती है। वो अपने गाल को छूते हुए बोली, कितना गर्म हो गया है, क्या वो उनके करीब होने के लिए है, लेकिन अभी तो वो करीब नहीं है, फिर भी मेरे गाल इतनी गर्म क्यों हो गए। फिर महक अपने ख्यालों को झटक कर शावर लेने लगती है। शाम ढल रही थी और रात में तब्दील हो रही थी, साथ में उस हवेली की खूबसूरती और ज्यादा बढ़ रही थी क्योंकि हर तरफ दिए और लाइट से वो हवेली सोने की तरह चमक रहा था। महक पीले रंग की साड़ी में खूबसूरती के साथ रेडी हुए कमरे से बाहर नीचे आती है तो देखती है सभी लोग मेन हॉल में बैठे बातें कर रहे थे, लेकिन मृत्युंजय वहां से गायब था। सावित्री महक की तरफ देखते हुए बोली, आओ बहू यहाँ पर बैठो। दामिनी महक के सामने आते हुए बोली, बहू रानी मैं तुम्हारी बुआ सास हूँ, क्या तुम्हें नहीं सिखाया गया कि अपने से बड़ों के पैर छुआ करते हैं? महक हल्का मुस्कुरा दामिनी के पैर छूते हुए बोली, हमें माफ कीजिए, हमें यहाँ पर किसी ने नहीं बताया कि आप कौन हैं, प्रणाम। दामिनी महक के सिर पर हाथ फेरते हुए बोली, सदा सुहागन रहो, लेकिन तुम्हें देखकर लगता है कि मृत्युंजय तुमसे कुछ खास खुश नहीं है। मृत्युंजय सीढ़ियों से नीचे आते हुए बोला, इससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए कि मेरी पत्नी से मैं कितना खुश हूँ और कितना नहीं, आपको खुद पर ध्यान देना चाहिए। मृत्युंजय के रौब भरे आवाज पर सभी लोग उसकी तरफ देखने लगते हैं। मृत्युंजय महक के पास आ उसे कमर से पकड़कर अपने आप से सटाते हुए दामिनी से बोला, मेरी बीवी से मैं बहुत प्यार करता हूँ और मुझे नहीं लगता कि इस बारे में आपको लाइव टेलीकास्ट दिखाने की जरूरत है। दामिनी मृत्युंजय की बात पर बोली, लगता है शहर जाकर तुम तमीज भी भूल चुके हो। तमीज मुझे बहुत अच्छे से याद है, लेकिन शायद इतने सालों से अपने परिवार और पति से दूर रहकर आप ये भूल चुकी हैं कि पति पत्नी का रिश्ता क्या होता है। मृत्युंजय ने सीधा सा जवाब दिया। दामिनी गुस्से भरी नजरों से मृत्युंजय की तरफ देखने लगती है, लेकिन मृत्युंजय उसकी नजरों को पूरी तरीके से इग्नोर कर देता है और महक को घूरते हुए कहता है, तुमसे क्या कहा था मैंने? महक मासूम सा चेहरा बनाते हुए बोली, मुझे क्या पता था, उन्होंने आशीर्वाद लेने के लिए कहा, मैंने कर दिया। इसमें तो आपकी ही बड़ाई हो रही है ना, लेकिन आपको तो मुंह फुलाने से फुर्सत नहीं है। सावित्री मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, क्या बात है मृत्युंजय, लगता है बहुरानी से काफी प्यार करते हो तुम। मृत्युंजय सावित्री की बात पर बोला, हाँ मैं अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता हूँ। महक मृत्युंजय की बात पर उसकी तरफ देखने लगती है, जिस पर मृत्युंजय उसके कान में धीरे से कहता है, कमरे मैं बताऊंगा तुमसे कितना प्यार करता हूँ, अभी इस तरीके से मुझे मत देखो, अदरवाइज मैं तुम्हें यहीं पर किस कर सकता हूँ। मृत्युंजय जल्दी से मृत्युंजय से दूर होकर खड़ी हो जाती है और सावित्री की तरफ देखते हुए कहती है, दादी माँ, अगर आपको ऐतराज ना हो तो क्या मैं आप सबके लिए खाना। मृत्युंजय महक की बात को बीच में काटकर बोला, तुम नहीं बनाओगी, मैंने तुमसे कहा था मेरे अलावा तुम किसी और के लिए खाना नहीं बनाऊंगी। रविंद्रनाथ महक की तरफ देखते हुए बोले, मैं तुम्हारे हाथों का खाना खाना चाहता हूँ। मृत्युंजय रविंद्रनाथ की तरफ देखते हुए बोला, वो मेरे अलावा किसी और के लिए खाना नहीं बनाती है दादाजी। रविंद्रनाथ मृत्युंजय की बात पर तिरछा मुस्कुराकर बोले, लेकिन उस दिन की अब तुमने कॉल किया था तब तुम कह रहे थे कि तुम नहीं वो। हाँ, वो मैं कह रहा था कि वो काफी अच्छा खाना बनाती है। मृत्युंजय ने रविंद्रनाथ को घूरते हुए उसकी बात को बीच में काट कर कहा। शोभित आते हुए बोला, भाई अगर आपने सबके पास भाभी जी के खाने की तारीफ कर ही दी है तो बनाने दीजिए उन्हें खाना, क्या दिक्कत आ रही है आपको? मृत्युंजय शोभित को घूरते हुए बोला, अपना मुंह बंद करके रखो, उसका हाथ जल गया तो और इतनी बड़ी फैमिली के लिए वो अकेले खाना कैसे बनाएगी? महक मृत्युंजय की बात पर बोली, मैं बहुत लोगों का खाना। तुम चुप रहो, मैंने तुमसे कहा बात करने के लिए नहीं ना, तो तुम बीच में क्यों बोल रही हो? मृत्युंजय ने महक को घूरते हुए कहा। महक मृत्युंजय की झिड़कने पर चुपचाप खड़ी हो जाती है। सावित्री महक की तरफ देखते हुए बोली, अगर तुम यहाँ पर अपनी रसोई की रस्म पूरा करना चाहती हो तो जा सकती हो, रसोई में तुम्हारी मदद नीलिमा और शीतल कर देंगे। मृत्युंजय सावित्री की तरफ देखते हुए बोला, लेकिन दादी। लेकिन वेकिन कुछ नहीं मृत्युंजय, तुम्हारी पत्नी को रसोई की रस्म पूरी करनी होगी। सावित्री ने मृत्युंजय की बात को बीच में काट कर कहा। मृत्युंजय जलती हुई नजरों से महक को घूरने लगता है, जिस पर महक अपना सिर झुकाकर जल्दी से किचन की तरफ चली जाती है और उसके साथ ही नीलिमा और शीतल भी चले जाते हैं। रविंद्रनाथ मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोले, हमें तुमसे कुछ बात करनी है, चलो हमारे साथ। इतना कहकर रविंद्रनाथ गार्डन की तरफ चले जाते हैं और उनके साथ मृत्युंजय गई महक को घूरते हुए चला जाता है। रसोई। महक नीलिमा और शीतल के साथ खाना बना रही थी। वो नीलिमा की तरफ देखते हुए मुस्कुराकर बोली, मैं आपको चाची कह सकती हूँ ना? नीलिमा महक की तरफ देखते हुए बोली, हाँ। महक शीतल की तरफ देखते हुए बोली, हेलो, मेरा नाम महक है। शीतल महक की बात पर मुस्कुराते हुए बोली, मेरा नाम शीतल है और मैं आपकी दादी सास की बहन की बेटी हूँ, यहाँ पर पढ़ाई पूरी करने आई हूँ। महक शीतल की बात पर मुस्कुराते हुए बोली, ये तो काफी अच्छी बात है कि आप यहाँ पर रहकर अपनी पढ़ाई पूरी कर रही हैं। शीतल महक की बात पर बोली, वैसे आपने बताया नहीं कि आपकी और मृत्युंजय की शादी कैसे हुई, क्योंकि जहाँ तक हमें पता था वो अपने बिजनेस पार्टनर की बेटी से शादी कर रहे थे, अचानक आपसे शादी कैसे? महक शीतल के सवाल पर थोड़ी खामोश हो जाती है, फिर कुछ देर बाद शीतल से कहती है, उन्होंने मेरे घर रिश्ता भेजा था क्योंकि उन्हें मुझसे प्यार हो गया था और उनके बिजनेस पार्टनर की बेटी अचानक विनोद घोंसला नाम के क्रिकेटर के साथ भाग गई, इसीलिए उन्होंने मुझसे शादी कर ली। शीतल महक की बात पर इंटरेस्टेड होते हुए बोली, नॉट बैड, मतलब लव मैरिज है आप दोनों की, तो आप दोनों की पहली मुलाकात कहाँ हुई थी? महक सीधा सीधा बोली, सारंग हाउस में। तुम शादी से पहले सारंग हाउस क्या करने गई थी? इस बार नीलिमा ने सवाल किया। महक कुछ देर सोचने के बाद बोली, हम लोगों की बेकरी शॉप है जिसमें हम लोग खाना बनाने का कॉन्ट्रैक्ट भी लेते हैं, इसलिए एक फंक्शन के दौरान मेरी मुलाकात उनसे हुई थी और मैं उन्हें पसंद आ गई, इसीलिए हम दोनों ने शादी कर लिया। शीतल महक की बात पर बोली, बेकरी शॉप मतलब एक मिडिल क्लास फैमिली, ठीक कहा ना? महक अपनी गर्दन हिलाते हुए बोली, जी हाँ। शीतल और नीलिमा आगे और ज्यादा उससे सवाल नहीं करते कि अचानक महक जो कि दाल को छौंका देने के लिए तेल उठाती है वो उसके हाथ पर गिर जाता है, जिससे महक की चीख निकल जाती है। नीलिमा और शीतल हैरान हो जाते हैं और वही मृत्युंजय जो कि अपने दादाजी से बात कर अंदर आ चुका था वो जल्दी से किचन की तरफ भागता है। रात का वक्त, असम हवेली। मृत्युंजय जब किचन में आता है तब देखता है महक का हाथ कांप रहा था। मृत्युंजय जल्दी से महक को पकड़कर वाशबेसिन की तरफ ले जाता है और उसके हाथ को ठंडे पानी में डाल देता है। महक का हाथ बुरी तरीके से लाल हो गया था और तुरंत छाले आ गए थे। उसकी आंखों से बेतहाशा आंसू आ रहा था। मृत्युंजय नीलिमा की तरफ देखता हूँ और वहाँ पर दामिनी के साथ शीतल भी खड़ी हुई थी। मृत्युंजय उन तीनों को देखते हुए अपने दांत पीसकर बोला, किसने किया ये सब और कैसे हुआ ये? बाकी घर के लोग भी वहाँ पर आ चुके थे। दामिनी मृत्युंजय के इल्जाम पर नाराजगी से बोली, मृत्युंजय तुम इस तरीके से हुए किसी भी एक्सीडेंट में हम लोगों पर इल्जाम नहीं डाल सकते और ये सिर्फ एक छोटा सा एक्सीडेंट था। मृत्युंजय दामिनी की बात पर अपने दांत पीसते हुए बोला, छोटा सा एक्सीडेंट लग रहा है आपको, इसका हाथ देखो कितना जल गया है और इसके हाथ पर आइस क्यूब लगाने के बजाय आप लोग बस खड़े खड़े तमाशा देख रहे हो। सावित्री मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, मृत्युंजय शांत हो जाओ, बहू को लेकर कमरे में जाओ, मैं डॉक्टर को बुलाती हूँ। मृत्युंजय दामिनी को घूरते हुए महक को अपनी बाहों में उठाकर वहां से ले जाता है और शोभित शीतल आइस क्यूब लेकर जल्दी से कमरे की तरफ चले जाते हैं। शिवराज नीलिमा की तरफ देखते हुए बोला, ये सब कैसे हुआ नीलिमा? नीलिमा शांत लहजे में बोली, मैंने ज्यादा गौर नहीं किया शिवजी, मैं तो सलाद बना रही थी और वो दाल का छौका लगा रही थी कि अचानक कैसे उसके हाथ में तेल गिर गया पता ही नहीं चला। दामिनी फ्रिज से बोतल निकालते हुए बोली, नौसिखिया होगी खाना बनाने में, इसीलिए ऐसा हो सकता है और घर वालों को इम्प्रेस करने के चक्कर में लेने के देने पड़ गए। सावित्री दामिनी को घूरते हुए बोली, यहाँ पर मृत्युंजय नहीं है, इसलिए तुम बोल सकती हो अगर वो यहाँ पर होता और तुम इस तरह बकवास करती तो हो सकता था वो तुम्हारी सारी जो इज़्ज़त करता है उसे भी छोड़ चुका होता। दामिनी सावित्री की बात को इग्नोर करते हुए किचन से बाहर चली जाती है और बाकी सब लोग मृत्युंजय के कमरे की तरफ़ चले जाते हैं। नीलिमा बिना किसी भाव के फिर से खाना बनाने लगती है। इधर मृत्युंजय महक के हाथ पर आइस क्यूब लगा रहा था और महक के आँखों से लगातार आँसू आ रहे थे। मृत्युंजय महक को डांटते हुए बोला, मैंने तुमसे कहा था ना कोई जरूरत नहीं है यहाँ पर होशियारी मारने की, लेकिन नहीं, तुम्हें तो अपने मन की करनी होती है और अब रोना बंद करो वरना दो थप्पड़ लगाऊँगा। महक रोते हुए बोली, मुझे बहुत जलन हो रही है। मृत्युंजय टूथपेस्ट लाकर महक के हाथों में लगा देता है, उसकी कलाई बुरी तरीके से जल गई थी। शोभित मृत्युंजय के कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, डोंट वरी भाई, आपको डरने की जरूरत नहीं है। मृत्युंजय महक को घूरते हुए बोला, अब अगर तुम रोई ना तो सच में मारूँगा मैं तुम्हें, इसलिए बिल्कुल चुप रहो, डॉक्टर आ रहा है, वो तुम्हें एंटीसेप्टिक देगा, इंजेक्शन लगाएगा, फिर तुम ठीक हो जाओगी। महक मृत्युंजय की डांट पर रोते हुए बोली, आपकी गलती है, आपने जेट से उतरते ही सीधा कहा था कि मुझे आपके दादा दादी को इम्प्रेस करना है और आपको पता है ना मुझे खाना बनाना कितना अच्छा लगता है। हाँ बिल्कुल सही कहा तुमने, और उसी अच्छे लगने के चक्कर में तुमने अपने हाथ की ऐसी की तैसी कर दी, उसे तो नहीं देख रही हो और ज्यादा अगर मुंह चलाया ना तो सच में इस बार तेल लाकर तुम्हारे मुंह पर मार दूंगा। चुप रहो, मृत्युंजय ने महक को डोंट के साथ डांटते हुए कहा। महक चुपचाप सिसकते हुए बैठ जाती है कि डॉक्टर के साथ बाकी घर वाले भी कमरे में आ जाते हैं। डॉक्टर महक के हाथ के जख्मों को साफ करने के बाद उसमें मलम पट्टी कर देता है और जब इंजेक्शन की बारी आती है तब मृत्युंजय शोभित की तरफ देखते हुए कहता है, मुझे किचन की पूरी सीसीटीवी फुटेज चाहिए। शोभित मृत्युंजय की बात पर अपना सिर हिला देता है। वो जान रहा था कि मृत्युंजय को इंजेक्शन से डर लगता है, इसलिए वो अपना ध्यान डाइवर्ट कर रहा है। इंजेक्शन लगने के बाद डॉक्टर मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोला, मिस्टर सारंग, इनके हाथ की पट्टी सुबह बदल दीजिएगा, अगर ज्यादा दिक्कत हो तो मुझे कॉल कर लीजिएगा, ज्यादा नहीं जला है, बस छाले उभर आए हैं। मृत्युंजय डॉक्टर की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोला, और इस बेवकूफ को अच्छे से समझा दीजिए कि घर के काम इसे बिल्कुल नहीं करने हैं। डॉक्टर मृत्युंजय की बात पर मुस्कुरा महक से बोले, आपको घर का काम नहीं करना है, अपने हाथ में ज्यादा जोर नहीं देना है क्योंकि आपके हाथ को आराम की जरूरत है ताकि जख्म जल्दी भर सकें।
महक डॉक्टर की बात पर अपना सिर हिला देती है। डॉक्टर मृत्युंजय को महक का ख्याल रखने का कहकर वहां से चले जाते हैं। डॉक्टर के जाने के बाद मृत्युंजय सबकी तरफ देखते हुए बोला, आप सब लोग नीचे चले जाइए, खाने का वक्त हो चुका है, मैं कुछ देर में आता हूँ। महक मृत्युंजय की बात पर बोली, आपको भी जाना चाहिए, आपको घर वालों के साथ। मृत्युंजय घूरकर महक की तरफ देखता है तो महक कहते कहते चुप हो जाती है। घर वाले मृत्युंजय की बात पर कमरे से बाहर चले जाते हैं। सब पर जाने के बाद मृत्युंजय महक के दोनों गालों को अपने एक हाथ में दबाते हुए बोला, सुनो महक अवस्थी, अगर दोबारा कभी भी तुमने मेरी बातों को अनसुना करने की कोशिश की तो सोच लेना मैं तुम्हारे साथ क्या करूंगा। महक मृत्युंजय के हाथ को अपने दूसरे हाथ से हटाते हुए बोली, फिलहाल तो आप मुझे चोट पहुंचा रहे हो। मृत्युंजय महक को छोड़ देता हूं और उसे घूरते हुए कहता है, फिलहाल तो छोड़ रहा हूं, पहले ठीक हो जाओ फिर बताता हूं तुम्हें। इतना कहकर मृत्युंजय कमरे से बाहर चला जाता है। महक मुंह बनाते हुए बोली, अपनी उन नीले बिल्ले जैसी आंखों से मुझे हमेशा घूरते रहते हो और क्या धमकी देना, जब देखो तब धमकी धमकी, मेरा दिमाग खराब हो गया ना तो कसम से आपकी सारी होशियारी निकाल दूंगी मैं। रविंद्रनाथ कमरे में आते हुए बोले, क्या बात है बहुरानी, तुम हमारे बिल्लू को इस तरीके से पीछे पीछे कैसे गाली दे रही हो? महक मासूम सा चेहरा बनाते हुए बोली, मैं किसी बिल्लू को नहीं जानती दादाजी, और मैं भला किसी को बिना जाने क्यों गाली देने लगी। रविंद्रनाथ महक की बात पर मुस्कुराते हुए बोले, मैं मृत्युंजय की बात कर रहा हूँ। महक अपनी आंखें बड़ी करते हुए बोली, आप मृत्युंजय जी को बागड़ बिल्ला कहते हो? रविंद्रनाथ हंसते हुए बोले, बागड़ बिल्ला नहीं, सिर्फ बिल्लू, क्योंकि उसकी आंखें नीली है ना इसलिए। महक मासूम सी आवाज में बोली, क्या मैं भी उन्हें बागड़ बिल्ला क्या सकती हूँ? रविंद्रनाथ मुस्कुराते हुए बोले, देख लो अगर वो तुम्हें जिंदा छोड़ देता है तो। महक अपना सिर हिलाते हुए बोली, आपने बिल्कुल सही कहा, ऐसे ही मेरे पीछे मेरा खून पीने के लिए पड़े रहते हैं। अगर मैंने उन्हें कोई निकनेम दे दिया तो फिर वो तो मेरा अंतिम संस्कार करने से पहले एक बार नहीं सोचेंगे। रविंद्रनाथ महक के सामने कुर्सी पर बैठ मुस्कुराते हुए बोले, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी थी बेटा। महक अपना सिर हिलाते हुए बोली, जी कहिए, मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? रविंद्रनाथ सीरियस टोन में बोले, कल हम लोग कुल देवी के मंदिर चल रहे हैं, वहाँ पर कुछ लोग आएंगे जो तुमसे बहुत सी बातें कहेंगे, लेकिन तुम्हें उनकी बातों पर नहीं, अपने दिल पर यकीन रखना है। महक रविंद्रनाथ की आधी अधूरी बात पर कंफ्यूज होते हुए बोले, आप कहना क्या चाहते हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा। रविंद्रनाथ एक गहरी सांस लेकर बोले, कुल देवी की मंदिर को मेरे पिता श्री राघवेंद्र नारायण सारंग ने अपने खून पसीने की मेहनत से बनाया है, लेकिन उनके बिजनेस पार्टनर लोगों का कहना है कि उनका भी उसमें बराबर का हाथ था, इसलिए उन्होंने उस मंदिर के जमीन की पूरी प्रॉपर्टी मृत्युंजय की पत्नी के नाम कर दिया।
है जो कि अब तुम हो, इसलिए अब तुमसे लोग कई प्रकार के सवाल करेंगे जिनका जवाब तुम्हें सोच समझ कर देना है। महक जो कि रविंद्रनाथ की बातों को सुनते हुए हैरानी से उनकी तरफ देख रही थी, वो उनके बात को खत्म होने के बाद जल्दी से कहती है, लेकिन दादाजी मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी नहीं चाहिए, मैं एक मिडिल क्लास फैमिली की बच्ची हूँ, मैंने ये सब चीजें कभी नहीं सही। रविंद्रनाथ महक की बात पर उसे शांत करवाते हुए बोले, तुम्हें ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, हर परिवार की बड़ी बहू को आने वाली मुसीबतों का सामना करना पड़ता है और बड़े परिवार की बहू को इन सब चीजों को संभालने की क्षमता मिल जाती है, बाकी तुम्हारा साथ देने के लिए ये है ना। इतना कहते हुए वो मृत्युंजय की तरफ इशारा करते हैं जो कि खाने की प्लेट लिए कमरे में आ रहा था। मृत्युंजय कमरे में रविंद्रनाथ की तरफ देखते हुए बोला, आप यहाँ पर कब आए? मैंने तो आपको देखा आप दादी माँ के साथ कमरे में जा रहे थे, मेरे कमरे में कैसे घुसे चले आए? रविंद्रनाथ अकड़ कर बोले, मैं अपनी पोता बहू से मिलने आया था, तुम्हें कोई दिक्कत है क्या? मृत्युंजय खाने की प्लेट कॉफी टेबल पर रखते हुए बोला, अगर आपको अपनी पोता बहू की इतनी ही फिक्र है तो खाना लेकर आना चाहिए था ना। रविंद्रनाथ मृत्युंजय को देखते हुए बोले, मैं तो अपनी पोती से इस बारे में बात कर रहा था जिस बारे में मैंने तुमसे गार्डन में बात की। मृत्युंजय अपनी आंखें छोटी करके बोला, मैंने आपसे कहा था ना कि मैं उससे बात कर लूंगा, तो आपको भला अपने दिमाग को चलाने की क्या जरूरत है। रविंद्रनाथ मृत्युंजय को घूरते हुए बोले, सच कह रही थी दामिनी, शहर में रहकर तुम तमीज भूल चुके हो। महक कभी मृत्युंजय को देखती तो कभी रविंद्रनाथ को। मृत्युंजय महक को एक नजर देखने के बाद रविंद्रनाथ से बोला, मैं आपसे बाद में बात करता हूँ, मेरी बीवी को खाना खिलाना है मुझे, क्योंकि आपके परिवार के चक्कर में उसने अपना हाथ जला लिया जो मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। रविंद्रनाथ महक के सिर पर हाथ फेरने के लिए उठाते हैं, उससे पहले ही मृत्युंजय रविंद्रनाथ के हाथ को पकड़कर कहता है, दादी माँ आपको खाने के लिए बुला रही है, so maybe you should go now. Ravindranath Mrityunjay को घूरकर देखते हैं और कमरे से बाहर चले जाते हैं। महक छोटू सा मुंह बनाकर बोली, आपको इस तरीके से दादाजी से बात नहीं करनी चाहिए थी, उन्हें बुरा लगा होगा। मृत्युंजय महक को ब्राइडल स्टाइल में अपनी बाहों में उठा काउच की तरफ ले जाते हुए बोला, ओ रियली, तुमसे कहा था ना मैंने मेरे अलावा किसी और पर ध्यान मत देना, but straight talk doesn't get into your head, इसलिए तुम्हें उल्टे तरीके से समझाना होगा। महक मृत्युंजय को डरी हुई नजरों से देखते हुए बोली, मैंने कोई गलती की क्या सर? अपनी बिल्ली वाली आंखों से देखना बंद करो, because now you are safe from me. Mrityunjay Mahak को काउच पर बैठा कर कहा। महक मृत्युंजय की बात पर बोली, दादाजी बता रहे। यू शुडंट माइंड खाने पर ध्यान दो। मृत्युंजय ने बात को बीच में काट कर कहा। महक फिर भी नहीं खाती, जिस पर मृत्युंजय उसे घूरता है तो महक अपने हाथ को दिखा देती है जिसमें पट्टी लगी हुई थी। मृत्युंजय महक को खाना खिलाते हुए बोला, ओके मिस अवस्थी, मैं तुमसे इस खातिरदारी का पूरा खर्चा वसूल करूंगा, तुम बस जल्दी ठीक हो जाओ। महक के मुंह में खाना भरा हुआ था, जिस कारण वो सिर्फ मृत्युंजय की बात पर मुंह बना लेती है। मृत्युंजय महक को खाना खिलाने के बाद नैपकिन से उसके होठों के किनारे साफ करते हुए बोला, मैं डिनर करके आता हूँ, तब तक तुम इज्जत के साथ बिस्तर पर होनी चाहिए हो, अदरवाइज। महक मृत्युंजय की बात को बीच में काटकर बोली, अदरवाइज आप मेरे साथ वो करोगे जो मैं सह नहीं पाऊंगी, फाइन। इतना कहकर महक जल्दी से बिस्तर पर चली जाती है। मृत्युंजय कुछ देर उसे घूरने के बाद प्लेट उठाकर कमरे से बाहर चला जाता है। मृत्युंजय के जाने के बाद महक धीरे से बुदबुदाते हुए बोली, बागड़ बिल्ला हूँ। इधर मृत्युंजय नीचे आता है तो उसके पास शोभित आकर कहता है, भाई आपको कुछ दिखाना था। मृत्युंजय शोभित की बात पर अपना सिर हिला स्टडी की तरफ चला जाता है। स्टडी रूम में आकर मृत्युंजय कुर्सी पर बैठते हुए बोला, क्या दिखाना था तुम्हें? शोभित आईपैड आगे करते हुए बोला, आप खुद देख सकते हो। मृत्युंजय शोभित की बात पर आईपैड में देखने लगता है। जैसे जैसे वो आईपैड देख रहा था उसकी आंखें छोटी हो रही थी। आखिर में वो आईपैड बंद करते हुए बोला, इस बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए। शोभित अपना सिर हिलाकर बोला, बाकी आपको क्या करना है आप ज्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं। मृत्युंजय तिरछी मुस्कान के साथ बोला, जो मेरे काम के चीजों को हट करने की कोशिश करें, I don't think की उसे खुशी मिलने की उम्मीद हो। शोभित मृत्युंजय के चेहरे के एक्सप्रेशन देखते हुए बोला, आपके दिमाग में क्या चल रहा है? तुम्हें इतना तो पता चल गया होगा कि जो कुछ भी चल रहा है उस इंसान के लिए बिल्कुल सही नहीं है। मृत्युंजय ने जवाब दिया। शोभित एक गहरी सांस लेकर बोला, शायद अब हमें डिनर के लिए चलना चाहिए। मृत्युंजय अपना सिर हिलाते हुए खड़ा हो स्टडी रूम से बाहर चला जाता है। डाइनिंग टेबल सभी लोग बैठे हुए थे। हेड टेबल पर रविंद्रनाथ बैठे हुए थे और सभी सब चुपचाप अपना डिनर कर रहे थे। शीतल और नीलिमा खाना सर्व कर रही थी कि अचानक मृत्युंजय के साइड आते हुए उसके हाथों पर दाल गिर जाती है। मृत्युंजय बिना उसे देखे चुपचाप अपना डिनर कंप्लीट करने पर फोकस करता है और बाकी सभी अपना डिनर छोड़ शीतल को देखने लगते हैं। रविंद्रनाथ मृत्युंजय के एक्सप्रेशन देखते हुए चुपचाप अपना डिनर करने लगते हो। सावित्री जल्दी से अपनी कुर्सी से उठकर शीतल को संभालने लगती है, जिसके हाथों में छाले उभर आए थे क्योंकि दाल काफी गर्म थी। मृत्युंजय कुर्सी से उठते हुए बोला, मेरा डिनर हो चुका है, गुड नाइट। इतना कहकर मृत्युंजय बिना किसी की बात सुने सीधा अपने कमरे की तरफ चला जाता है। शोभित अपना डिनर कंप्लीट करे अपने कमरे की तरफ चला जाता है। शीतल अपनी आंखों में नमी लिए मृत्युंजय को जाता हुआ देखने लगती है। नीलिमा उसे कमरे में ले जाती है।
बाकी सब भी अपना अपना डिनर कर अपने अपने कमरे की तरफ चले जाते हैं। मृत्युंजय का कमरा। मृत्युंजय कमरे में आता है तो देखता है महक अपने हाथ को मुंह बनाए देख रही थी। मृत्युंजय अंदर आते हुए बोला, तुम्हारे इस तरीके से देखने पर तुम्हारे हाथ ठीक नहीं हो जाएंगे, मुसीबत को खुद न्योता देती हो तुम। महक मृत्युंजय की बात पर मुंह बनाते हुए बोली, आपको तो मुझे नीचा दिखाने से फुर्सत नहीं मिलती, मैंने नहीं कहा था तेल को आकर मेरे हाथ में गिरने के लिए, पता नहीं कैसे गिर गई। मृत्युंजय महक के सामने आकर बोला, तुम्हें पता है मुझे तुमसे लड़ाई करने में क्यों मजा आता है? महक कंफ्यूज भरी नजरों से मृत्युंजय को देखने लगती है, जिस पर मृत्युंजय उसके नाक को खींचते हुए कहता है, मैं चाहे तुम्हारी कितनी भी इंसल्ट करूं तुम मुझसे फिर भी बात करती हो, वो भी बिना किसी डर के, इसलिए मुझे तुम्हें हट करने में मजा आता है। महक अपने दूसरे हाथ से मृत्युंजय के हाथ को हटाते हुए बोली, मेरे नाक को खींचना बंद कीजिए, मुझे शूर्पणखा नहीं बनना। मृत्युंजय लाइट ऑफ करते हुए बोला, चलो सो जाओ, कल बहुत काम है। महक बिस्तर पर लीन होते हुए बोली, कल आप मुझे असम घुमाओगे ना? क्या मैंने तुम्हें मनाली घुमाया? मृत्युंजय ने सवाल किया। महक अपनी गर्दन नहीं में हिलाते हुए बोली, नहीं घुमाया। मृत्युंजय महक के सिर को थपथपाते हुए बोला, तो तुम्हें ये क्यों लगता है कि मैं तुम्हें असम घुमाऊंगा? इसलिए सपने देखना बंद करो, पहले अपने हाथ को देखो और सो जाओ। महक मृत्युंजय की बात पर बोली, मुझे नींद नहीं आ रही। मृत्युंजय महक के ऊपर आकर बोला, तुम्हारे नींद को लाने के लिए हम कुछ नया ट्राई कर सकते हैं। महक अपना एक हाथ मृत्युंजय के सीने पर रखते हुए बोली, मुझे नींद आ रही है, बहुत तेज नींद आ रही है, आप भी सो जाइए सर। मृत्युंजय महक के हाथ को अपने सीने से हटाकर बोला, I love your heart beats. इतना कहते हुए मृत्युंजय अपना सिर महक के सीने पर रख लेता है। महक के हाथ खुद ब खुद मृत्युंजय के बाल पर चले जाते हैं और मृत्युंजय अपनी आंखें बंद कर लेता है। अगली सुबह महक की नींद खुलती है, वो देखती है कि मृत्युंजय वहां पर नहीं था, इसलिए महक भी जल्दी से बाथरूम चली जाती है, लेकिन उसके पास एक नई दिक्कत आ गई थी, उसे अपना हाथ गिला नहीं करना था और उसे नहाना भी था। महक मुंह बनाते हुए बाथरूम से बाहर आ जाती है और जाकर बिस्तर पर बैठ जाती है। मृत्युंजय कमरे के अंदर आते हुए बोला, आए तुम देवदास की फीमेल वर्जन बनकर क्यों बैठी हुई हो? क्या तुम्हें अलग से इनविटेशन चाहिए कुल देवी के मंदिर जाने के लिए? महक सिर उठाकर मृत्युंजय की तरफ देखती है, उसकी आंखें नम हो गई थी। मृत्युंजय अपनी आंखें छोटी करके बोला, तुम्हें अगर यहाँ पर रोना धोना है तो खींचकर लगाऊंगा, चुप रहो। महक मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, आप मुझे डांट रहे हो, मेरे हाथ जल गए हैं, मुझे नहाना है। मृत्युंजय आगे बढ़कर महक को अपनी बाहों में उठा लेता है और बाथरूम की तरफ ले जाता है। असम हवेली, मृत्युंजय का कमरा। महक चुपचाप ड्रेसिंग टेबल पर बैठी हुई थी, उसके बाल गीले थे और उसके गले पर लाल निशान थे जो कि साफ बता रहे थे कि मृत्युंजय ने अपना रिवॉर्ड लिया था महक की खातिरदारी करने के लिए।
मृत्युंजय हेयर ड्रायर उठाकर महक के बाल सुखाते हुए बोला, तुम इतनी चुप क्यों हो? महक अपनी नजरें उठा मृत्युंजय को मिरर में देखते हुए बोली, मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये सीरियस दिखने वाला इंसान इतना बदमाश और बागड़ बिल्ला हो सकता है। मृत्युंजय के हाथ महक के बाल सुखाते सुखाते रुक जाते हैं और वो मिरर में महक को घूरने लगता है जिसने उसे मुंह पर बागड़ बिल्ला कहा था। मृत्युंजय महक के बालों को मजबूती से अपनी मुट्ठी में भरते हुए बोला, जंगली बिल्ली, अगर दोबारा तुमने कभी मुझे बागड़ बिल्ला कहा तो तुम्हें बोलने लायक नहीं छोड़ूंगा मैं। महक मृत्युंजय को घूरते हुए बोली, आपने देखो पहले क्या किया है, उसके बाद में मेरे मुंह से अपने लिए तारीफ की गुंजाइश कीजिएगा। मृत्युंजय की बात पर तिरछी मुस्कान के साथ बोला, मेरा तरीका है तुम पर हक जताने का। महक मृत्युंजय की बात पर मुंह बनाती है कि वहां पर सावित्री नीलिमा के साथ आ जाती है। नीलिमा एक नजर महक को देखने के बाद अपनी नजरें फेर लेती है। मृत्युंजय सावित्री की तरफ देखते हुए बोला, दादी कुछ काम था आपको? सावित्री मृत्युंजय के सामने आकर बोली, अब तुम यहाँ से जाओ, बहुरानी को तैयार हम कर लेंगे। मृत्युंजय सावित्री की बात पर बोला, मैं अपनी बीवी को तैयार कर सकता हूँ। महक मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, मैं दादी जी से कहते हुए महक चुप हो जाती है क्योंकि मृत्युंजय उसे बहुत बुरी तरीके से घूर रहा था। सावित्री मृत्युंजय के कान को पकड़कर बोली, जय इस तरीके से बहू को डराना बंद करो और चलो निकलो यहाँ से, हम उसे तैयार करके लाते हैं, तुम भी जाकर तैयार हो जाओ। मृत्युंजय अपना कान छुड़ा महक को घूरते हुए कमरे से बाहर चला जाता है। सावित्री महक के पास आते हुए बोली, बहू चलो तुम्हारे लिए हम कपड़े लेकर आए हैं। महक सावित्री की बात पर अपना सिर हिलाती है और नीलिमा के साथ मिलकर उसे तैयार करने लगती है। नीचे सभी लोग मंदिर जाने के लिए तैयार हुए खड़े हुए थे। शोभित ने पीले रंग उसका कुर्ता पजामा पहना था और बाकी सब अपनी पसंद से रेडी थे। शीतल ने सिल्क की साउथ इंडियन साड़ी रिपेयर किया था जिसमें वो काफी सुंदर लग रही थी। मृत्युंजय शोभित के पास आते हुए बोला, मंदिर में सिक्योरिटी गार्ड की इंतजाम हो चुके हैं, किसी भी तरह की कोई दिक्कत तो नहीं है। शोभित मृत्युंजय की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोला, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है भाई, वहाँ पर सब कुछ नॉर्मल है, लेकिन लगता है आप नॉर्मल नहीं हो। मृत्युंजय अपनी भौहें चढ़ाते हुए बोला, मतलब? शोभित हल्की मुस्कान के साथ बोला, आप काफी चिड़े हुए लग रहे हो, क्या भाभी ने आपको परेशान किया? मृत्युंजय तिरछी नजरों से शोभित को घूरते हुए बोला, लगता है कि अब तुम्हारा भी हाथ पीले करने का वक्त आ गया है, क्योंकि कुछ ज्यादा ही तुम दूसरों की जिंदगी में दखलंदाजी कर रहे हो। शोभित अकड़ कर बोला, सीरियसली मेरी शादी सपने में, जब तक मैं थर्टी का नहीं हो जाऊंगा तब तक मैं शादी नहीं करने वाला। मृत्युंजय अपना सिर हिलाते हुए बोला, सही है, इतनी जल्दी अपनी जिंदगी बर्बाद मत करो मेरी तरह।
शोभित सीढ़ियों की तरफ देखते हुए बोला, मुझे नहीं लगता कि आपकी जिंदगी बर्बाद हुई है, मुझे लगता है कि आपकी जिंदगी आबाद हो चुकी है। मृत्युंजय कंफ्यूजन में शोभित की तरफ देखते हुए बोला, क्या कहा तुमने? शोभित मृत्युंजय को मोड़कर आगे देखने के लिए कहता है तो मृत्युंजय आगे देखता है। मृत्युंजय की नजरें महक पर थम जाती है। महक ने गोल्डन एंड रेड की बनारसी साड़ी रिपेयर की थी, उसे कुंदन की ज्वेलरी पहनाई गई थी और बालों का बंद बनाए उसके मांग में लाल सिंदूर लगाया गया था, गले में रॉयल मंगलसूत्र, हाथों में भरी चूड़ियां, बालों में गजरा और उसके पाजेब की आवाज शोर कर रही थी। शोभित मृत्युंजय के कान में धीरे से बोला, खूबसूरत है ना? मृत्युंजय एकटक महक को देखते हुए खोए हुए स्वर में बोला, अप्सरा से भी ज्यादा। रविंद्रनाथ जो कि शोभित की बातों को देख रहा था वो मृत्युंजय के दूसरे कान में आकर धीरे से बोला, क्या तुम उससे प्यार करना चाहते हो? मृत्युंजय का ध्यान टूटता है और वो रविंद्रनाथ को घूरते हुए कहता है, आप मेरे मजे ले रहे हो। शोभित मृत्युंजय की बात पर हंसते हुए बोला, भाई आपने अभी भाभी की तारीफ की। मृत्युंजय खींचते हुए बोला, अगर कोई इंसान अच्छा लग रहा है तो उसकी तारीफ करने में कोई दिक्कत है क्या? तुम भी अच्छे लग रहे हो। रविंद्रनाथ मृत्युंजय के कंधे पर थपथपाते हुए बोला, बेटा जी आपको इतना शर्माने की जरूरत नहीं है, जब मेरी शादी हुई थी आपकी दादी से तब मैं भी उन्हें कुछ खास पसंद नहीं करता था, लेकिन अब देखिए वो मेरे बच्चों की माँ है और मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ। मृत्युंजय कुड़ते हुए बोला, तो क्या उठाकर ले जाऊं मेरी बीवी को बेडरूम में? अब आप लोग मुझे छेड़ना बंद करो। वैदिक महक को देखते हुए बोला, आए कितनी खूबसूरत लग रही है भाभी। मृत्युंजय वैदिक के सिर पर हल्का सा मारकर बोला, मेरी बीवी को ताड़ना बंद करो। वैदिक मृत्युंजय की तरफ घूर कर देखता है तो मृत्युंजय अपने दांत पीसते हुए कहता है, अगर अपनी इन छोटी छोटी आंखों से मुझे घूरा ना तो दोनों आंखें निकाल लूंगा। वैदिक उसे मुंह बनाकर वहां से चला जाता है। महक आकर मेन हॉल में खड़ी हो जाती है तो मृत्युंजय सावित्री की तरफ देखते हुए कहता है, अब क्या हम लोग कुल देवी के मंदिर चल सकते हैं या फिर पूरा दिन लेना है सजने संवरने के लिए? वो महक को डोंट करता है। महक मृत्युंजय के डोंट को अच्छे से समझ रही थी लेकिन वो उसे इग्नोर कर देती है और रविंद्रनाथ के पास आकर कहती है, दादाजी जब हम मंदिर पहुँचे तब आप मुझे बता सकते हो कि वहाँ पर कौन कौन हो सकता है। शिशुपाल महक की तरफ देखते हुए जहरीली मुस्कुराकर बोला, उसकी फिक्र आप मत करो बेटा, वहाँ पर बहुत सारे लोग होंगे। दामिनी शिशुपाल का साथ देते हुए महक से बोली, और वहीं पर पता चलेगा कि तुम सारंग परिवार की बहू बनने के लायक हो या फिर नहीं। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़कर बोला, चलो फालतू लोगों की बातों पर ध्यान मत दो, आते वक्त काफी वक्त हो जाएगा। सावित्री मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, जय वहां पर तुम्हारे छोटे दादा भी होंगे। मृत्युंजय सावित्री से बोला, मुझे पता है दादी माँ, और मुझे पता है कि उन्हें कैसे जवाब देना है। जो चीज मैं नहीं करता उन चीजों का इल्जाम भी लेना मैं पसंद नहीं करता। अब हमें चलना चाहिए। मृत्युंजय की बात पर सभी सिर हिलाते हैं और वहां से कुल देवी के मंदिर के लिए निकल जाते हैं। मुंबई, सारंग विला। राजेंद्र निर्जला मेन हॉल में बैठे हुए थे। पीताम्बर आते हुए राजेंद्र से बोला, क्या हो गया भाई, आप इतना परेशान क्यों हो? राजेंद्र गुस्से से बोला, मुझे समझ नहीं आता कि ये मृत्युंजय चाहता क्या है। मुझे लगा था कि वो महक के साथ कुछ वक्त अकेले में स्पेंड करना चाहता है, इसलिए मनाली लेकर गया है, लेकिन अब पता चल रहा है कि वो असम खानदानी हवेली गया है। निर्जला बेचैनी से बोली, मुझे बहू के लिए बहुत डर लग रहा है, वो कैसे उन लोगों से निपटेगी, बहुत बुरे हैं वो सभी। रचना किचन से आते हुए बोली, ये तो काफी अच्छी बात है, अगर वो मृत्युंजय के गुस्से को प्यार में बदल सकती है तो ऑफ कोर्स उन लोगों से निपट सकती है। पीताम्बर रचना की बात पर बोला, रचना तुम्हें पता है ना भैरवी कैसा इंसान है। रचना एटीट्यूड में बोली, गलती तो उसकी ही थी ना, जो जिस लड़की को हमने चुना था उसकी जगह खुद मंडप में बैठ गई, तो अब भुगते। निर्जला रचना की तरफ देखते हुए बोली, क्या तुम कभी महक को इस घर की बहू नहीं मान सकती? रचना अकड़ कर बोली, रिश्ते स्टेटस को मैच करने वाले लोगों से बनाए जाते हैं, ना कि लो स्टैंडर्ड के लोगों से। पीताम्बर नाराजगी से बोला, तुम कभी नहीं बदल सकती, और जो बदलाव तुम्हें कमजोर कर दे वो बदलाव अच्छा नहीं होता। पीताम्बर तुम्हें मुझसे बेहतर तरीके से पता है। रचना ने पीताम्बर को जवाब दिया। पीताम्बर रचना को इग्नोर कर राजेंद्र से बोला, भाई मुझे लगता है कि हम एक बार शिवराज को कॉल करके वहां के बारे में पता लगाना चाहिए। राजेंद्र पीताम्बर की बात पर बोला, पीताम्बर ये मुंबई है और वो असम, वहां पर हर इंसान अपने चेहरे पर नकाब लगाकर बैठा है, कौन अपने के भेष में पीठ पीछे वार करे पता नहीं है। रचना कमरे की तरफ जाते हुए बोली, शोभित उनके साथ है, आप लोग देख लो बाकी। पीताम्बर खुन्नस में बोला, मुझे समझ नहीं आता मैं इस औरत का करूं क्या, कब क्या सोचती रहती है पता ही नहीं चलता। निर्जला पीताम्बर की बात पर बोली, रचना भले ही बुरी बनती है लेकिन वो है नहीं, शोभित को कॉल करके पता लगाओ क्या हो रहा है वहां पर। पीताम्बर निर्जला की बात पर अपना सिर हिलाता है और शोभित को कॉल करने लगता है। कुल देवी की मंदिर, असम। मृत्युंजय महक के हाथ को धीरे से पकड़ उसे गाड़ी से बाहर लाता है। शोभित मृत्युंजय और महक के पीछे खड़ा हो जाता है। सावित्री महक की तरफ देखते हुए बोली, चलो मंदिर के अंदर। महक अपना सिर हिलाती है, मृत्युंजय के साथ ऊपर की तरफ आ जाती है। करीब 100 सीढ़ियों को चढ़कर उन लोगों को मंदिर तक पहुंचना था। सीढ़ियां चढ़ते हुए वो लोग ऊपर आते हैं। वो मंदिर बहुत खूबसूरत थी, वहां पर बनी नाकाशियां किसी के भी दिल को छूने के लिए काफी थी। प्यो सफेद कलर में वो मंदिर चमक रही थी। वहां पर खड़ा पुरोहित रविंद्रनाथ के सामने हाथ जोड़कर बोला, आइए सारंग साहब, पूजा की सारी तैयारियां पूरी हो चुकी है, अब बस हवन की देरी है। रविंद्रनाथ पुरोहित जी की बात पर बोले, इस बार के पूजा में हम नहीं, हमारा बड़ा पोता मृत्युंजय और उनकी नववधु बैठेगी। पुरोहित अपना सिर हिलाते हुए बोले, ठीक है, चलिए पूजा शुरू करते हैं, मुहूर्त शुरू हो चुका है। रविंद्रनाथ मृत्युंजय की तरफ देखते हैं तो मृत्युंजय अपना सिर हिला महक के हाथ को पकड़ अंदर की तरफ चला जाता है। बाकी सब भी गंगाजल छिड़क अंदर चले आते हैं। मृत्युंजय और महक पूजा में बैठते हैं। महक ने मृत्युंजय के हाथ को पकड़ा था क्योंकि उसके हाथों में पट्टी बंधी हुई थी। धीरे धीरे शांति पाठ का पूजा पूरा होता है। पुरोहित मृत्युंजय और महक की तरफ देख मुस्कुराते हुए बोले, आप दोनों की जोड़ी को किसी की नजर ना लगे। फिर महक के सिर पर हाथ फेरकर अंडस्को सदा सुहागन रहो। महक पुरोहित जी के पैर छूती है और सभी लोग बाहर आ जाते हैं। सावित्री महक की तरफ देखते हुए बोली, बहू यहाँ पर जब भी हम पूजा के लिए आते हैं गरीबों को अपने हाथों से कपड़े और अनाज भेंट करते हैं, इस बार वो काम तुम्हें और मृत्युंजय तो करना है। महक बड़ी बड़ी आंखें कर मृत्युंजय की तरफ देखने लगती है। मृत्युंजय उसके देखने का मतलब बहुत अच्छे से समझ रहा था, लेकिन वो उसकी नजरों को इग्नोर करते हुए बोला, मैं तुम्हें घर चलकर बताऊंगा मैं कैसा हूँ। महक मृत्युंजय की बात पर धीरे से बोली, नीली आंखों वाले बिल्लू हो आप। मृत्युंजय के हाथ को मजबूती से पकड़ अपने दांत पीसकर बोला, महक ज्यादा मत बोलो, मुझे ये नाम बिल्कुल नहीं पसंद। रविंद्रनाथ मृत्युंजय से बोले, बिल्लू चलो बेटा। मृत्युंजय चिढ़ जाता है और वही महक की हंसी छूट जाती है, जिस पर मृत्युंजय उसे बहुत बुरी तरीके से घूरने लगता है। महक अपने मुंह पर हाथ रखे धीरे धीरे हंसने लगती है। मृत्युंजय अपने इरिटेशन को कंट्रोल करते हुए रविंद्रनाथ से बोला, दादू अब मैं बच्चा नहीं रहा, मेरी शादी हो चुकी है, मुझे इस गंदे भद्दे से निकनेम से मत बुलाया कीजिए। रविंद्रनाथ उसे भड़कता हुआ देखकर हल्का मुस्कुराकर बोले, वैसे तुम्हें तो बचपन में नाम काफी पसंद था ना, अब क्या हो गया? मृत्युंजय खुन्नस में बोला, मुझे कभी भी ये नाम नहीं पसंद था, आप जबरदस्ती मुझे ये नाम दे रहे हो। सावित्री रविंद्रनाथ को डांटते हुए बोली, बच्चा बड़ा हो गया है, अब क्यों परेशान कर रहे हो उसे, चलिए अब। रविंद्रनाथ मुंह बनाते हुए बोले, पोता और दादी दोनों एक जैसे कड़वे। शोभित रविंद्रनाथ के कंधे पर हाथ रख उसे सामने की तरफ देखने के लिए कहता है तो सामने से आ रहे लोगों को।
देख रविंद्रनाथ का चेहरा सर्द हो जाता है। सामने करीब रविंद्रनाथ के उम्र का आदमी खड़ा हुआ था और उसके बगल में एक 55 और एक 50 साल का आदमी था, जिनके बगल में 40 और 45 साल की औरतें जेवरों से लदी खड़ी हुई थी। वो आदमी रविंद्रनाथ की तरफ आते हुए बोला, काफी वक्त बाद आपसे मुलाकात हुई बड़े भैया। रविंद्रनाथ अपने चेहरे पर झूठी मुस्कान लाते हुए बोले, भैरवी मैंने नहीं सोचा था कि तुम यहाँ पर आओगे। भैरवी मृत्युंजय की तरफ देखते हुए रविंद्रनाथ से बोला, सुना है कि आपके बड़े पोते ने शादी कर ली, बस उन लोगों को ही उनकी शादी का आशीर्वाद देने आया था। सावित्री भैरवी की बात पर बोली, देवर जी अब आप आ ही गए हैं तो मृत्युंजय और उसकी पत्नी को आशीर्वाद दे दीजिए। भैरवी सावित्री की बात पर जहरीली मुस्कान के साथ बोला, जी क्यों नहीं भाभी। इतना कहकर भैरवी अपने रौब के साथ चलते हुए मृत्युंजय के सामने आकर खड़ा हो जाता है। मृत्युंजय रविंद्रनाथ की तरफ देखता है तो रविंद्रनाथ पलकें झपकाए कर उसे शांत रहने के लिए कहता है। मृत्युंजय अपने मुट्ठी मजबूती से बंद कर चुप कर भैरवी के पांव छू लेता है। महक भी भैरवी से आशीर्वाद ले लेती है। भैरवी महक के सिर पर हाथ फेरते हुए बोला, आए भगवान तुम्हें सुख और समृद्धि प्राप्त करवाए मृत्युंजय सारंग की पत्नी के रूप में। महक खड़ी हो जाती है। मृत्युंजय बहुत बुरी तरीके से भैरवी को घूर रहा था। महक भैरवी की बात पर मुस्कुराते हुए बोली, मुझे अभी पता चला कि आप मेरे छोटे दादाजी हैं, आपके आशीर्वाद के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मुझे इसकी बहुत जरूरत थी। करीब 28 साल का एक लड़का आते हुए बोला, सोचा नहीं था कि गाय के रूप में एक तीखी मिर्ची से मिलने को मिलेगा। शोभित मृत्युंजय उस लड़के की तरफ देखते हैं। महक उस लड़के को नहीं जानती थी, इसलिए वो चुप ही रहती है। वही उस लड़के के बगल में खड़ी लड़की बहुत बुरी तरीके से महक को घूर रही थी। उसकी आंखों में महक के लिए जलन और नफरत साफ नजर आ रही थी, जिसे महक देख तो पा रही थी लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। मृत्युंजय का मूड बुरी तरीके से उखड़ चुका था। सावित्री उसे देखते हुए बोली, जय जाकर तुम बाकी का काम पूरा करो। मृत्युंजय सावित्री की बात पर अपना सिर हिला महक को खींचते हुए ले जाता है। शोभित उस लड़के की तरफ देखते हुए बोला, आलोक भैया सोचा नहीं था कि आप इस लड़की से शादी करोगे, वैसे कांग्रेचुलेशन। आलोक जो कि भैरवी का बड़ा पोता था, शोभित की बात पर उसे घूरते हुए बोला, माया में क्या खराबी है? शोभित माया की तरफ देख हल्का मुस्कुराकर बोला, माया जी आपने काफी अच्छा मायाजाल फंसाया है, लेकिन आप इस मायाजाल में मृत्युंजय भाई को नहीं फंसा पाई, इसीलिए आलोक भैया से काम चलाना पड़ रहा है। माया के बगल में खड़ी लड़की शोभित की तरफ देखते हुए बोली, कहीं तुम मेरे जाल में न फंस जाओ।
शोभित उस लड़की की बात पर बोला, रागिनी, मैंने अभी तक जहरीली नागिन पालना शुरू नहीं किया, जब शुरू कर दूँगा तो सबसे पहले तुम्हें ही अपने पिंजरे में कैद करूँगा। भैरवी शोभित से बोला, शायद तमीज तुम भूल चुके हो लड़के। शोभित तीखी मुस्कान के साथ बोला, नहीं बड़े दादा, मेरी परवरिश मेरे भाई ने की है और मैं बेहतर तरीके से जानता हूँ कि से कितनी इज़्ज़त हजम होती है। आलोक बुरी तरीके से शोभित को घूरने लगता है। रविंद्रनाथ शोभित से बोले, शोभित जाकर उस तरफ़ देखो मृत्युंजय। सब कुछ ठीक से संभाल रहा है ना, उसकी मदद करो। शोभित रविंद्रनाथ की बात पर अपना सिर हिला रागिनी के कान में धीरे से बोला, girls like you are not my taste. Ragini बहुत बुरी तरीके से शोभित को घूरने लगती है। शोभित उसे इग्नोर कर मृत्युंजय की साइड चला जाता है। महक सबको प्रसाद भी बांट रही थी। वो जब एक आदमी को प्रसाद देती है तब वो बहुत बुरी तरीके से उसके हाथ को छूता है। महक जल्दी से अपना हाथ खींच लेती है और उस आदमी को गुस्से से देखने लगती है। वो आदमी तिरछी मुस्कान के साथ कहता है, क्या हो गया, क्या मुझे प्रसाद नहीं देना? महक मृत्युंजय की तरफ़ देखती है जो कि बाकी लोगों को अनाज बांट रहा था, इसलिए वो ज़्यादा ध्यान ना देते हुए उस आदमी को फिर से प्रसाद दे देती हैं। इस बार वो आदमी महक के कलाई को मजबूती से पकड़कर कहता है, मृत्युंजय से सारे रिश्ते तोड़ लो और चाहो तो मेरी बाहों में आ सकती हो। कुलदेवी का मंदिर। महक उस आदमी के अचानक हाथ पकड़ने से थोड़ी घबरा जाती है और हाथ झटकते हुए गुस्से से कहती है, ओ हेलो, अपनी अतरंगी चाले की यहाँ पर नहीं, किसी और के पास जाकर ट्राई करना, वरना अभी हाथ तोड़कर हाथ में दे दूँगी तुम्हारे। महक की तेज आवाज सुनकर शोभित उसके पास आकर बोला, क्या हो गया? महक शोभित के सवाल पर उस आदमी की तरफ इशारा करते हुए बोली, इनका कहना है कि मैं मृत्युंजय को छोड़कर चाहूँ तो इनकी बाहों में जा सकती हूँ। शोभित उस आदमी को घूरते हुए बोला, आखिर तुमने बता ही दिया ना, छोटे दादा की परवरिश हो तुम। महक शोभित की बात पर थोड़ी हैरान होते हुए बोली, क्या ये फैमिली मेंबर है, मुझे पता नहीं था। शोभित महक से बोला, तुम जाकर भाई के साथ अनाज देने में मदद करो, इससे मैं निपट लूंगा। महक शोभित से बोली, हमें टू दिन हो गए आए, हम कब वापस जा रहे हैं, मुझे यहाँ अच्छा नहीं लग रहा। दामिनी आते हुए बोली, क्या बात है बहुरानी, अपने परिवार वालों से मिलकर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा। महक दामिनी से बोली, आप गलत समझ रही है बुआ जी, मुझे यहाँ अच्छा इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि यहाँ के लोगों का दिल काला है। दामिनी अपनी दांत पीसते हुए बोली, जरा जुबान को लगाम दो। महक दामिनी की बात पर चुप हो जाती है। शोभित दामिनी से कहता है, और आपको किसने हक दिया महक से इस तरीके से बात करने का? दामिनी व्यंग भरी मुस्कान के साथ बोली, क्या बात है, पति से ज्यादा देवर साथ है।
शोभित दामिनी को घूरते हुए बोला, सही का साथ देने के लिए रिश्तों की जरूरत नहीं पड़ती और आप जैसे लोग रिश्ते कहाँ समझते हैं। दामिनी शोभित को घूरते हुए बोली, अच्छा अब बच्चे हम लोगों को रिश्ते संभालना सिखाएंगे। महक उन दोनों को बहस होता हुआ देखकर दामिनी से बोली, मुझे माफ कर दीजिए बुआ जी, शोभित की तरफ से मैं आपसे माफी मांगती हूँ। शोभित महक से बोला, एक्सक्यूज मी, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है और सबसे जरूरी बात तुम हो जो दूसरों की बातें सुनती हो, मैं नहीं। महक शांत लहजे में बोली, अगर बातें हमारे बड़े हमें सुना रहे हैं तो जरूर कुछ सोचकर सुना रहे होंगे, उन्हें उल्टा जवाब देना सही नहीं होता। शोभित महक की बात पर बोला, तुम गलत हो, हम जिसका जितना ज्यादा सुनते हैं वो हमें उतना ही ज्यादा डराने की कोशिश करते हैं। महक हल्की मुस्कान के साथ एक नजर दामिनी को देखने के बाद शोभित से बोली, पापा ने हमेशा मुझे और सिद्धू को सिखाया है औरत कभी कमजोर नहीं होती, खुशी, नफरत, दुख, इज्जत जितना उसे मिलता है ना उससे दोगुना वापस करती है। रविंद्रनाथ आते हुए बोली, तो तुम क्या वापस करने वाली हो बेटा? महक रविंद्रनाथ की बात पर हल्का मुस्कुराकर बोली, अभी मैं प्यार करना सीख रही हूँ, लोगों की परवाह करना सीख रही हूँ, फैमिली चलाना सीख रही हूँ, जब मुझे ये सारी चीजें मिल जाएंगे ना तो मैं अपने दिल को खोलकर उन सबको अपना प्यार वापस करूंगी। मृत्युंजय महक के पास आ उसके आगे कुछ पेपर्स करके बोला, इन पेपर पर साइन करो। महक कंफ्यूज होकर बोली, ये कौन से पेपर है? मृत्युंजय बिना किसी भाव के बोला, मैंने कहा कि इन पेपर पर साइन करो। मृत्युंजय के टोन को देखते हुए महक बिना सवाल करे पेपर पर साइन कर मृत्युंजय को वापस कर देती है। रविंद्रनाथ मृत्युंजय की तरफ देख रहा था। मृत्युंजय रविंद्रनाथ के हाथ में पेपर देते हुए बोला, दादाजी मैंने अपनी पत्नी को उसके सारे जिम्मेदारियों से मुक्त कर दिया है और जो जमीन मेरे और महक के नाम पर था मैंने उसे आपके नाम पर ट्रांसफर करवा दिया है। रविंद्रनाथ मृत्युंजय से बोले, क्या तुम सारे रिश्ते तोड़ रहे हो असम से? मृत्युंजय हल्का मुस्कुर कर बोला, रिश्ते तोड़ने से भी नहीं टूटते और यहाँ से तो खून का रिश्ता है, आता रहूंगा मिलने। शोभित मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोला, क्या आपने राजीव भाई को कॉल किया था? मृत्युंजय अपना सिर हिलाकर बोला, यहाँ से हम सीधा मुंबई के लिए निकल रहे हैं। सावित्री आते हुए बोली, ये तुम क्या कह रहे हो जय, तुमने कहा था कि टू दिन रुकने वाले हो, अचानक जाना। मृत्युंजय बीच में बोला, दादी वहाँ मेरा जरूरी काम है इसलिए मैं यहाँ नहीं, लेकिन अमित करूंगा कि आप जरूर आएंगी। दामिनी कटाक्ष भरी आवाज में बोला, अपने अतीत से भाग रहे हो मृत्युंजय। मृत्युंजय बिना किसी भाव के बोला, बीते हुए कल से कोई नहीं भाग सकता, वो एक न एक दिन हमें पकड़ ही लेता है। दामिनी मृत्युंजय की बात पर बोली, मैं भी तुम्हारे साथ मुंबई चलना चाहूंगी।
शोभित दामिनी की बात पर बोला, वहाँ पर मॉम है, आपका कोई भी चाल काम नहीं करेगा, इसलिए आप यहीं पर रहिए। दामिनी शोभित की बात पर अपने दांत पीस लेती है। सावित्री अपनी आंखों में नमी लिए मृत्युंजय को गले लगा कर बोली, तुम हमेशा ऐसा क्यों करते हो? मृत्युंजय सावित्री के पीठ को सहलाते हुए बोला, मैं यहाँ वैसे भी नहीं आने वाला था, जो काम बरसों से अधूरा था उसे पूरा करने के लिए मुझे यहाँ आना पड़ा। सावित्री मृत्युंजय से अलग होकर उसके माथे पर चूम कर बोली, सदा सुखी रहो और बहुत जल्दी मुझे पर पोता भी चाहिए। मृत्युंजय सावित्री की बात पर बोला, मैं अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट कोशिश करूंगा, आप अपनी बहू से कहिए थोड़ा कॉपरेट किया करें। मृत्युंजय के इस बेशर्मी भरी बात पर महक के गाल लाल हो जाते हैं और वो इधर उधर देखने लगती है। मृत्युंजय रविंद्रनाथ की तरफ देखते हुए बोला, दादाजी यहाँ का सारा काम पूरा हो चुका है, मैंने उन लोगों से बात की तो अब वो लोग मंदिर की प्रॉपर्टी को ट्रस्ट में देना चाहते हैं और मुझे भी इसमें कोई भी बुराई नजर नहीं आती। दुश्मनी से अच्छा यही है कि ये गवर्नमेंट को चला जाए, सारी मुसीबतें खत्म हो जाएंगी। रविंद्रनाथ मृत्युंजय की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोले, तुमने बिल्कुल सही फैसला लिया है। वैसे तुम्हारी फ्लाइट कितने वक्त की है? मृत्युंजय टाइम देखते हुए बोला, थ्री ओ क्लॉक बजे वन ओ क्लॉक बज चुके हैं, हमें निकलना चाहिए। सावित्री मृत्युंजय की बात पर बोली, अब साथ में चलते हैं सभी। मृत्युंजय अपना सिर हिलाता है और उस आदमी की तरफ देखता है जो कि आलोक का छोटा भाई अनिरुद्ध था, जिसने महक के हाथ को पकड़ा था। मृत्युंजय अनिरुद्ध के पास आकर बोला, इसका तोहफा तुम्हें बहुत जल्दी मिलेगा। अनिरुद्ध मृत्युंजय की आंखों में आंखें डालकर बोला, जब तुम्हारी असलियत तुम्हारी बीवी को पता चलेगी ना, तो तुम्हारे मुंह पर थूक कर भागेगी। मृत्युंजय तिरछी मुस्कान के साथ बोला, कहीं दोबारा मुंह चलाने के लिए तुम्हारी जुबान सही सलामत बचे ना बचे। आलोक आते हुए बोला, तुम मेरे भाई को धमकी दे रहे हो मृत्युंजय? मृत्युंजय पलटकर आलोक से बोला, नहीं, मैं बस ये बताना चाह रहा था कि अनिरुद्ध सारंग सारंग परिवार के नाम पर धब्बा है जो अपने ही भाई की बीवी पर डोरे डालता है, कहीं तुम्हारी बीवी के साथ भी ऐसा ना हो। माया जो कि आलोक के पीछे आ रही थी मृत्युंजय की बात पर थोड़ी घबरा जाती है। अनिरुद्ध घूरकर मृत्युंजय की तरफ देखता है। मृत्युंजय उन लोगों को इग्नोर करते हुए महक के हाथ को पकड़कर बोला, चलें। महक अपना सिर हिलाती है तो मृत्युंजय उसे वहां से ले जाने लगता है कि शीतल कहती है, मृत्युंजय मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी। मृत्युंजय रुक जाता है और बिना शीतल की तरफ देखे हुए कहता है, पहले तुम मेरे सवाल का जवाब दे दो। शीतल एक नजर महक को देखने के बाद बोली, हाँ बोलो। मृत्युंजय इस बार शीतल की तरफ देखते हुए बोला, तुमने महक के हाथ में तेल क्यों गिराया? महक हैरानी से शीतल की तरफ देखने लगती है, उसे यकीन नहीं हो रहा था जो लड़की उससे इतनी प्यार से और अच्छे से बात कर रही थी उसने उसे चोट पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन क्यों?
शीतल बिना किसी झिझक के मृत्युंजय से बोली, तुम्हें सब कुछ पता है, फिर भी तुम मुझसे ये सवाल पूछ रहे हो। मृत्युंजय मृत्युंजय सर्द आवाज में बोला, मैंने आज तक अपनी बीवी के प्यार को नहीं समझा तो मैं भला तुम्हारे प्यार को कैसे समझूं और क्यों समझूं? शीतल अपनी मुट्ठी कसते हुए बोली, बचपन में जब हम यहाँ। मृत्युंजय शीतल की बात को बीच में काटकर बोला, वो बचपन था, ये जवानी है, मुझे जो करना है मैं खुलकर करूंगा, मुझे तुम्हारे अंदर कोई भी दिलचस्पी नहीं है। शीतल अपनी आंखों में नमी लिए बोली, क्या कमी है मुझमें? मृत्युंजय बिना किसी झिझक के बोला, और ऐसी क्या खासियत है तुम में? शीतल नफरत में महक को घूरते हुए बोली, और ऐसी क्या खासियत है इस मिडिल क्लास लड़की में जो तुमने सारी लड़कियों को छोड़कर इससे शादी की? मृत्युंजय अपने दांत पीसते हुए बोला, महक की जो इंसल्ट करनी है वो सिर्फ मैं कर सकता हूँ, मैं बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता कि कोई और उसे मिडिल क्लास कहे, वो कोई गरीब नहीं है, इंडिया के the business tycoon Mrityunjay Sarang की वाइफ है, वो तुम्हारी क्या औकात है जो मैं तुमसे शादी करूंगा। शीतल की आंखों से आंसू बह जाते हैं और वही महक की आंखों से आंसू आ रहे थे। सावित्री शीतल को थप्पड़ मारते हुए बोली, तुम्हें शर्म नहीं आई, तुमने ये सब किया था बहू के साथ। शीतल रोते हुए बोली, तो क्या करती बड़ी दादी, बचपन से लेकर अब तक मैंने सिर्फ मृत्युंजय प्यार किया है और उसने इस मिडिल क्लास लड़की से शादी कर ली। रविंद्रनाथ शीतल की बात पर बोले, किसी इंसान का चरित्र है उसके हाई क्लास और लो क्लास होने से नहीं होता। शीतल उसका स्वभाव मायने रखता है, तुम भले ही बड़े घर की बेटी हो लेकिन तुमने गलत तरीका अपनाया। मृत्युंजय महक के चेहरे को पकड़कर बोला, तुम्हें रोने के लिए किसने कहा? हाँ। महक अपनी आंखों में नमी लिए बोली, मैं आपके लायक नहीं हूँ। मृत्युंजय अपना सिर हिलाते हुए बोला, हाँ तो मेरी क्वालिफिकेशंस को क्रैक नहीं कर सकती एक बेवकूफ लड़की हो जो बहुत सेंसिटिव है, बात बात पर रोती है, लेकिन समझदार हो और मुझे ज्यादा चालाक लोग नहीं पसंद, इसलिए चला लेंगे धीरे धीरे पूरी जिंदगी। महक मृत्युंजय के हाथ को हटाते हुए बोली, आप हमेशा मुझे इंसल्ट क्यों करवाते हो? मृत्युंजय महक के जबड़े को दबाते हुए बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे हाथ को झटकने की? महक अवस्थी तुम्हारे हाथों की सही सलामत नहीं है, वरना तुम्हें बताता मैं। महक के गाल लाल हो जाते हैं क्योंकि मृत्युंजय काफी कसकर उसके गालों को दबाया था। मृत्युंजय महक को छोड़ शीतल की तरफ देखते हुए बोला, मैं कभी किसी का उधार नहीं रखता, ब्याज सहित वापस करता हूँ। सावित्री मृत्युंजय से बोली, जय। मृत्युंजय सावित्री की बात को बीच में काटकर बोला, जरा भी सॉफ्ट नहीं रहूंगा मैं, कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए अब मैं चलता हूँ, काफी टाइम वेस्ट हो गया मेरा। इतना कहकर मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़ उसे खींचते हुए मंदिर से बाहर की तरफ ले जाता है। सावित्री, रविंद्रनाथ, शिवराज, नीलिमा और वैदिक भी उनके पीछे चले जाते हैं। अनिरुद्ध शीतल की तरफ देखते हुए बोला, क्या बात है, तुम तो घर की रही ना घाट की, चाहो तो हमारे घर रह सकती हो। शीतल गुस्से में अनिरुद्ध को देखते हुए बोली, तुम लोगों के घर में रहने से अच्छा है कि मैं सड़क पर भीख मांग लूं। इतना कहकर शीतल उन लोगों के पीछे चली जाती है। आलोक अनिरुद्ध से बोला, मृत्युंजय ने तुम्हें दिन दहाड़े धमकी दिया है, कैसे करोगे तुम? अनिरुद्ध तिरछी मुस्कान के साथ बोला, हम भी आ रहे हैं मुंबई, देखते हैं कब तक उसकी वो खूबसूरत सी बीवी मेरी बाहों में आने से बच सकती है। माया अनिरुद्ध को देखते हुए बोली, लेकिन इस तरीके से। अनिरुद्ध माया को देखते हुए बोला, मैंने कुछ गलत कहा क्या? माया अनिरुद्ध की उन इंटेंस नजरों को देखकर चुप हो जाती है तो अनिरुद्ध तिरछी मुस्कान के साथ बाकी घर वालों की तरफ चला जाता है। रागिनी माया के कान में धीरे से बोली, क्या आप दोनों का नाजायज संबंध है? माया रागिनी को घूरते हुए बोली, तुम मेरी छोटी बहन हो, इसलिए अपना मुंह बंद करके रखो। रागिनी डिसअपॉइंटेड भरी नजरों से माया को देखते हुए बोली, वो आपके देवर है। माया बिना किसी झिझक के बोली, मेरा शुगर डैडी भी है, अब चुप रहो। रागिनी घिन भरी नजरों से माया को देखकर बाकी लोगों की तरफ चली जाती है। आलोक माया से बोला, क्या हो गया? माया अपना सिर नहीं में हिलाकर बोली, कुछ भी तो नहीं, चलिए अब हमें भी घर जाना चाहिए। आलोक माया की बात पर अपना सिर हिलाता है और बाकी घर वालों की तरफ चला जाता है। पुश्तैनी हवेली प्राइवेट जेट गार्डन में खड़ी हुई थी और सभी लोग गार्डन में आ चुके थे। मृत्युंजय का सम्मान भी आ चुका था और वो किसी से फोन में बात कर रहा था। रविंद्रनाथ महक को एक फोन देते हुए बोले, तुम्हारा फोन टूट गया था ना? महक रविंद्रनाथ की बात पर हैरान होते हुए बोली, आपको कैसे पता, वो तो मनाली में। शोभित आते हुए बोला, अब दे रहे हैं तो चुपचाप रख लो ना, सीआईडी क्यों बन रही हो? महक शोभित की बात पर मुंह बनाती है और सावित्री शोभित कान को पकड़ते हुए कहती है, शोभित वो तुम्हारी बड़ी भाभी है ना, तुम इस तरीके से उससे बदतमीजी कैसे कर सकते हो? शोभित सावित्री की बात पर अपने कान छुड़ाते हुए बोला, दादी माँ इस लड़की का दिमाग नहीं है एक भी, सिर्फ रिश्ते में बड़ी है, मुझसे उम्र में पूरे थ्री साल छोटी है। रविंद्रनाथ शोभित को इग्नोर कर महक से बोले, महक मुझे पता है कि मृत्युंजय थोड़ा अजीब है, लेकिन वो दिल का बुरा नहीं है, अपने चीजों के लिए वो बहुत ज्यादा प्रोटेक्टिव है, किसी भी हद तक जा सकता है, बात बात पर उसे गुस्सा आता है, लेकिन मैंने देखा है वो तुम्हारे साथ कंफर्टेबल होता है, कभी उसे छोड़ना मत और सबसे जरूरी हालात चाहे जैसे भी हो वक्त ले लेना, लेकिन मृत्युंजय को छोड़कर मत जाना। महक रविंद्रनाथ की बात पर बोली, दादाजी सब लोग कहते हैं कि वो बिल्कुल अच्छे नहीं है, मुझे यहाँ आकर पता चला कि वो अलग ही इंसान है, लेकिन मुंबई में वो इतने सेल्फिश क्यों रहते हैं? रविंद्रनाथ मुस्कुरा कर बोले, जब जिंदगी खुदगर्ज बन जाए तब इंसान को भी खुदगर्ज बनना पड़ता है, अभी इन सब चीजों के बारे में मत सोचो। सावित्री महक को एक ताबीज देते हुए बोली, इसे अपने हाथ में बांध लेना, जब खुशखबरी आए बच्चे की देखभाल करेगा। मृत्युंजय आते हुए सावित्री से बोला, ये सब बकवास है दादी माँ, बच्चे का ख्याल उसकी माँ और मेरा परिवार रखेगा ये ताबीज नहीं। सावित्री मृत्युंजय की बातों को इग्नोर कर महक को ताबीज दे देती है और महक भी उसे रख लेती है। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़कर बोला, चलो शाम तक हमें वहां पहुंचना है। सावित्री मृत्युंजय को घूरते हुए बोली, जय तुम हमेशा बहू को सूटकेस की तरह उठाकर घसीटते हुए क्यों लेकर जाते हो? मृत्युंजय सावित्री की बात पर बोला, मुझे डर लगा रहता है, दादी माँ इतनी पतली दुबली सी है, कहीं हवा में उड़ गई तो इसीलिए उसे मजबूती से पकड़कर रखना पड़ता है। एक बार फिर खुद की वेट के लिए इंसल्ट महसूस करते हुए महक अपना सिर झुका लेती है। रविंद्रनाथ मृत्युंजय की बात पर बोले, वो तो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है तुम्हारी बीवी का वजन। मृत्युंजय शरारत भरी मुस्कान के साथ महक को देखते हुए बोला, ये भी आपने बिल्कुल सही कहा दादाजी, तो चलिए जब मिलूंगा तब आपको मेरी बीवी अच्छी खासी हट्टी कट्टी नजर आएगी। महक मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, मैं कोई भी विटामिन पाउडर नहीं पीऊंगी, अच्छा नहीं होता टेस्ट। मृत्युंजय को महक की बात पर इस बार हंसी आ जाती है। शोभित अपनी भाभी को देख रहा था जो कि एक शैतान के साथ फंस गई थी। मृत्युंजय जब भी डबल मीनिंग बातें करता वो या तो कंफ्यूज हो जाती या फिर शर्मा जाती। शोभित मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोला, चले। मृत्युंजय अपना सिर हिलाता है और महक को लेकर जैड में बैठ जाता है। कुछ ही देर में वो लोग मुंबई के लिए रवाना हो जाते हैं। सभी लोग फिर से हवेली के अंदर चले जाते हैं। मुंबई रेलवे स्टेशन। अमृत, वैशाली, लाखन और कुछ लोग और मुंबई पहुंच चुके थे। रेलवे स्टेशन पर सारंग इंडस्ट्री का एड चल रहा था। वैशाली एड को देखते हुए बोली, काश ऐसा होता कि यहाँ आकर मैं भी इन लोगों से मिल पाती, साला कितने अमीर होते हैं दुनिया में लोग। अमृत वैशाली को एक नज़र देखने के अपना दूसरा फोन निकालता है जो कि उसके बैग में था और किसी को कॉल करने लगता है। कुछ देर बात करने के बाद अमृत लाखन से बोला, आयुषो कि तुम जाना चाहते हो हम लोगों के साथ? लाखन अमृत की बात पर बोला, हमको भेजा ही इसलिए गया है ताकि हम वैशाली दीदी का ख्याल रख सके। वैशाली लाखन की बात पर बोली, हमरे बाप लगते हो का बे जो तुम हमारा ख्याल रखोगे, मामा ने भेजा, अब तुम यहाँ से जाओ, अब हम अपने पति के साथ रहेंगे। लाखन वैशाली की बात पर बोला, हम आपको छोड़कर नहीं जा सकते वरना काका हमको मार डालेंगे। वैशाली लाखन को आंख दिखाते हुए बोली, और अगर तुम यहाँ से नहीं गए ना तो हम तुमको मार डालेंगे। अमृत इरिटेट होकर बोला, तुम लोगों को मरना मनाने वाली बात करनी है ना, so please go somewhere far away, मेरा दिमाग खराब मत करो। वैशाली अमृत को घूरते हुए बोली, पति हो इसीलिए तुम अभी दो पैरों पर खड़े हो, वरना बताती मैं तुम्हें। अमृत घूर कर वैशाली की तरफ देखता है कि वहां पर राजीव भागते हुए आता है और गहरी सांसें लेते हुए कहता है, Amrit bro should have told before coming इस तरीके से हार्ट अटैक मत दिया कर और मृत्युंजय और बाकी लोग कहाँ है? उन लोगों ने कहा कि शाम तक पहुँच जाएँगे। अमृत राजीव की बात पर बोला I think they are coming by jet में असम नहीं पहुँच पाया। राजीव हैरान होते हुए बोला what you mean कि नहीं पहुँच पाया, तुम टू दिनों से क्या कर रहे थे? वैशाली सामने आते हुए बोली, हमसे शादी कर रहा था। राजीव अपनी आंखें बड़ी करके कभी अमृत को देखता तो कभी वैशाली को। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।